Good morning students, welcome to Learners Academy. चलिए, so today we will cover the introductory portion of the second exercise of matrices. First exercise हमने इंट्रोडक्शन प्लस एक्सरसाइज दोनों कर लिए, ठीक है। कल हमने एक्सरसाइज कंप्लीट कर ली थी। अब आज क्या है, सेकेंड एक्सरसाइज का introduction. Means we can say this is exercise number 3.2 introductory part, ठीक है। वैसे तो बड़ा है इंट्रोडक्टरी पार्ट, दो क्लासेस में कवर करने जितना है, बट चीजें उतनी मुश्किल नहीं है, पर लिखना बहुत कुछ है, क्योंकि नया टॉपिक है, सब कुछ लिखना है। एडिशन कैसे होता है, सब्ट्रैक्शन कैसे होता है, जोड़ते कैसे हैं, घटाते कैसे हैं, गुणा कैसे करते हैं, सब कुछ लिखना है, बस फॉर्मेलिटी करनी है। चीजें उतनी मुश्किल नहीं है, पर लिखने में वो लेंदी है। कवर करते हैं, कोशिश करते हैं कि एक ही दिन में खत्म कर दें, कि लिखने का ही तो काम है फिर बाद में, है ना। नहीं होता है तो फिर कल करेंगे, ठीक है। चलिए, सो बेटा जैसे ही हमने कोई नया टॉपिक सीखा, and because we are studying maths, तो मैथ्स में अपन जो भी चीज सीखे हैं उसके ऊपर अलजेब्रा तो लगेगा ही लगेगा। अलजेब्रा मतलब ऑपरेशंस तो लगेंगे ही लगेंगे। किस टाइप के ऑपरेशंस लगेंगे? एडिशन, देन सब्ट्रैक्शन, या जिसको अपन डिफरेंस भी बोलते हैं, एंड देन मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन। और मैट्रिसेस का मल्टीप्लिकेशन जो होता है वो दो तरीके से डिफाइन होता है। एक होता है स्केलर मल्टीप्लिकेशन और एक होता है multiplication of two matrices. Multiplication of matrices लिख दो, मल्टीप्लिकेशन ऑफ Matrices, और वो क्या है? स्केलर मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। सर डिवीजन नहीं होता क्या? डिवीजन नहीं होता, मतलब डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन में ही कवर करेंगे कि डिवीजन करने के लिए आ जाए तो ये कर दो, मतलब एक्चुअली मल्टीप्लाई ही करना होता है उसमें आपको, है ना। और देखा जाए तो सब्ट्रैक्शन भी कुछ अलग चीज नहीं है, एडिशन का ही पार्ट है, बट बुक में दिया हुआ है अलग से, तो अपन इसको अलग से देखेंगे, ठीक है। और इनके बीच में, इनके बीच में इनकी प्रॉपर्टीज, ये तो सीखना ही है, कैसे जोड़ते हैं, कैसे घटाते हैं, कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, दोनों तरीके से मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, स्केलर मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, कैसे करते हैं, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन क्या होता है और कैसे करते हैं, ये तो सीखना ही है, तो बेसिक है। लेकिन इनके बीच में इनको करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा चीजें भी सीखनी पड़ती हैं। तो उन एक्स्ट्रा चीजों में सबसे पहले तो आएँगी प्रॉपर्टीज, जैसे एडिशन की प्रॉपर्टीज आएँगी, जैसे मल्टीप्लिकेशन की भी प्रॉपर्टीज आएँगी, स्केलर मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज आएँगी और मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज आएँगी। सेकेंड थिंग जो आएगी वो आएगी किसी भी मैट्रिक्स को निगेटिव करना, निगेटिव ऑफ ए मैट्रिक्स, ठीक है। तो ये सारा पोर्शन है हमारे एक्सरसाइज नंबर 3.2 का इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्टरी पार्ट में। 3.2 पूरी की पूरी इन सारी चीजों पर बेस्ड है। स्टार्ट करें, चलिए। तो ऑपरेशन ऑन Matrices का पहला ही, वो तो मेन हेडिंग है, उसके बाद पहली सब हेडिंग जो है वो है addition of Matrices। You can see the topic addition of Matrices, ठीक है। सिंपल सी भाषा में बात कर दूं पहले तो, दो मैट्रिसेस को जोड़ना है, जैसे नीचे दिख रही है जोड़ना है, एग्जाम्पल में दिख रही है इन दोनों को जोड़ना है। तो सरल सी भाषा यह है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को जोड़ना है, दैट्स इट। बिल्कुल शॉर्ट एंड सरल सी बात है, दो मैट्रिसेस को जोड़ना है मतलब उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को जोड़ना है। अब ये बात कॉमन सेंस की हो गई कि सर अगर कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को जोड़ेंगे तो दोनों मैट्रिसेस सेम ऑर्डर की होना जरूरी है, क्योंकि अगर ऑर्डर ही अलग-अलग होगा तो फिर सेम एलिमेंट्स मिलेंगे नहीं जोड़ने के लिए। लाइक मान लो ये तो थी, अभी ये किस ऑर्डर की है, ये है थ्री बाय टू ऑर्डर की है, तीन रोज दो कॉलम्स, तो ये भी है थ्री बाय टू ऑर्डर की है। मान लो ये थ्री बाय थ्री ऑर्डर की होती, तीसरा कॉलम और होता, तो फिर इधर तो तीसरा कॉलम है ही नहीं ना, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स मिलते क्या जुड़ने के लिए, तो डिफाइन ही नहीं होगा। सो, दो बातें, पहली चीज addition of two matrices define होगा जब ऑर्डर सेम हो, नहीं तो डिफाइन ही नहीं होगा। आप कहोगे इसको जोड़, जोड़ ही नहीं सकते, जुड़ ही नहीं सकता, ठीक है ना। लाइक मैंने कहा एक्स के साथ क्या जुड़ सकता है, टू एक्स जुड़ सकता है, लेकिन एक्स के साथ टू वाई जुड़ सकता है क्या? नहीं, इसको ऐसे लिखना पड़ेगा ना, डिफाइन ही नहीं है। सिमिलरली मैट्रिसेस में भी पहले तो आपको ये चेक करना है कि जो चीज दे रखी है वो डिफाइन भी है या नहीं है। तो कैसे चेक करोगे? Order should be same, order should be same. And another thing, चलो चलो मैं ऑर्डर सेम कर दिया, अब करो तो एडिशन कैसे करोगे? कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को जोड़ दो। इधर जो सीक्वेंस है उधर भी उसी सीक्वेंस का एलिमेंट पकड़ो, जोड़, ठीक है, क्लियर। अच्छा जी, अब क्या होता है कि मैथमेटिकली इसको लिखे कैसे? <laughs> स्टेटमेंट फॉर्म्स में तो मैंने लिख दिया addition of two matrices means the addition of their corresponding elements, ये तो सिंपल लैंग्वेज में मैंने लिख दिया, बट मैथमेटिकली उसको लिखे कैसे, तो वो लिखना बस एक बार सीख लो, एक बार सीख जाओगे तो फिर वो, वो की वही चीजें आपको मल्टीप्लीकेशन में करनी होगी, ठीक है। तो देखो क्या करना है हमको, नोट्स आप घर पे बना सकते हो ना, चलो देखो क्या कहता है, रीड आउट करते हैं हम लोग, सो छोटा कर देता हूँ। हाँ, देखो the addition of two matrices, अब दो मैट्रिसेस हैं तो उसकी जनरल फॉर्म लिख दी मैंने, एक मैट्रिक्स की जनरल फॉर्म इधर लिख दी ए और दूसरे मैट्रिक्स की जनरल फॉर्म इधर लिख दी बी। देखो सबसे पहली चीज नोटिस करो, एम बाई एन लिखा है तो एम बाई एन लिखा है, ऑर्डर मैच किया है, किया है, ठीक है। ए मैट्रिक्स है तो अंदर के एलिमेंट्स ए लिखे हैं और उनके अलग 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 सीक्वेंस को आई जे लिखा है। बी मैट्रिक्स है तो उसका स्मॉल लेटर बी लिखा है एलिमेंट को और अलग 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 सीक्वेंस को आई जे लिखा है। इंपॉर्टेंट बात यहाँ, यहाँ पे नोट करने की है कि अगर मैंने यहाँ पे आई जे लिया है तो वहां पर भी आई जे लिया है, यानी कि सेम सीक्वेंस के एलिमेंट्स ही जुड़ेंगे। सीक्वेंस सेम ले लिया ना मैंने, ऑर्डर भी सेम ले लिया और ऑर्डर सेम लेने के बाद अंदर के एलिमेंट्स भी सीक्वेंस टू सीक्वेंस ही जुड़ेंगे, ठीक है। इधर भी आई जे लिया तो उधर भी आई जे, ये लिखने के तरीके हैं, ठीक है। अब सर जोड़ तो दिया, जुड़ने के बाद क्या होगा, तीसरी मैट्रिक्स आएगी, वो किस ऑर्डर की आएगी, उसी ऑर्डर की आएगी जिन ऑर्डर की वो दोनों मैट्रिसेस हैं। तो देखो results in a third matrix, C नाम की कोई थर्ड मैट्रिक्स आ गई, वो भी एम बाई एन ऑर्डर की आई है, चेक करो और उसके जो अंदर के एलिमेंट्स हैं, उनका सीक्वेंस भी वही आई जे होगा। That means इधर अगर टू वन है, इधर अगर टू वन है तो टू वन वाले एलिमेंट को टू वन वाले एलिमेंट से जोड़ के रखोगे कहाँ? टू वन वाले एलिमेंट में ही रखोगे, तीसरी मैट्रिक्स के। ठीक है? तो आई जे जुड़ेगा ना ए आई जे जुड़ेगा ना बी आई जे जुड़ेगा ना तो मिलके सी आई जे बनाएगा, तीनों का सीक्वेंस सेम रहेगा। इधर टू वन इधर टू वन तो इधर टू वन इधर थ्री टू थ्री टू तो इधर भी थ्री टू और ओवरऑल मैट्रिक्स का ऑर्डर भी सेम रहेगा। और यहाँ पे आई और जे आपको ऑब्वियसली कहाँ से कहाँ तक लेने हैं? आई तो लेना है वन टू एम और जे लेना है वन टू एन ठीक है? सच that such that अब ये, अब यहाँ पे जो मैं लिख रहा हूँ, ये एक नंबर फॉर्म में लिख रहा हूँ। ऊपर तो मैट्रिक्स फॉर्म में लिख रहा हूँ, यहाँ पे रियल नंबर फॉर्म में लिख रहा हूँ। ए आई जे कोई रियल नंबर बी आई जे कोई रियल नंबर जुड़ के तीसरा रियल नंबर आ जाए। फॉर एनी अब यहाँ पे आई और जे कहाँ लेना है? आई और जे आई लेना है सारे के सारे from one to m total number of rows one m होती है, और जे लेना है सारे के सारे from one to n total number of columns n होते हैं। That means ये लिखने का मतलब ये होता है for any for any I belongs to one I varies from one to m and j varies from one to n ये लिखने का मतलब ये होता है कि आप किसी भी एलिमेंट को छोड़ नहीं सकते। हर प्रकार का आई और जे कवर करना है। हर प्रकार का आई कवर करना है वन से लेके एम में, हर प्रकार का जे कवर करना है वन से लेके एन में। That means आपको हर एक एलिमेंट को जोड़ना है। आप ऐसा नहीं कि सर फोर फाइव वाले सीक्वेंस को छोड़ दो, उसको मत जोड़ो। नहीं, उसको भी जोड़ना है। एनी लिख दिया ना, एनी मतलब सबके लिए ये चीज़ लागू होगी। किस तरीके से आप उसको जोड़ के एलिमेंट्स बनाओगे और तीसरी मैट्रिक्स बनाओगे। वेरी इजी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जोड़ना है बस। अब जोड़ना सोचो कितना इजी सा पार्ट होगा हमारे लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट थिंग, नोट डाल के लिखना है। नोट डाल के वही लिखना है जो सबसे पहली बात कही मैंने एडिशन में, दो मैट्रिसेस का एडिशन, टू और मोर मैट्रिक्स, दो से ज़्यादा आपको भी जोड़ सकते हैं ना अपन, तभी डिफाइन है ओनली when, तो अभी डिफाइन है ओनली when मतलब अगर ये होगा तो ही डिफाइन होगा। All of them are of the same order. Last में क्लोजिंग स्टेटमेंट जाते जाते सिंपल टर्म्स में addition of two matrices mean sum of their corresponding elements. ये बात मैंने हालाँकि स्टार्टिंग से, मतलब टॉपिक स्टार्ट करते मैंने यही तो बात कही थी, दोनों के कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को जोड़। एडिशन खत्म, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। अब एडिशन के बाद नेक्स्ट चीज क्या आती है? सब्ट्रैक्शन। पर सब्ट्रैक्शन से पहले उसको सीखने के लिए हमको एक टॉपिक सीखना पड़ेगा, नेगेटिव ऑफ ए मैट्रिक्स। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि बुक ने हमको ऐसे बताया है कि अगर आपको पाँच में से तीन घटाने हैं तो आप पाँच में से तीन मत घटाओ, आप पाँच में तीन का नेगेटिव जोड़ो। बात तो वही है, बात तो वही है। फिर घटाओ, फिर दो लिखो, आंसर तो दो ही आना है, लेकिन वो कहता है कि सब्ट्रैक्शन जैसी कोई चीज नहीं होती, जो कि प्रैक्टिकली होती है, प्रैक्टिकली होती है, पाँच में से तीन घटाना कुछ होता है, पर ये मैट्रिसेस की दुनिया में क्या कहता है कि डिफरेंस ऑफ टू मैट्रिसेस कुछ नहीं होता, वो भी एडिशन ही होता है। जिसको घटा रहे हो उसका नेगेटिव कर दो, और फिर जो जिसमें से घटा रहे हो उसको उसको ओरिजिनल रहने दो और जोड़ दो, फिर एट लास्ट उनको वापस क्या कर दो आप, एडिशन कर दो। तो डिफरेंस समझने के लिए आपको मैट्रिक्स का नेगेटिव करना सीखना पड़ेगा पहले, ठीक है। तो सेकंड टॉपिक क्या हो जाएगा आपका, सेकंड टॉपिक नहीं कह सकते, बीच का एक छोटा सा पार्ट हो जाएगा निगेटिव ऑफ ए मैट्रिक्स।
निगेटिव ऑफ़ ए कहाँ गया? निगेटिव ऑफ़ ए अब देखो मैट्रिक्स का निगेटिव वैसे तो वैसे तो स्केलर मल्टीप्लिकेशन का पार्ट है, देखा जाए तो। जो तीसरा ऑपरेशन था, उसमें जो पहला टाइप था स्केलर मल्टीप्लिकेशन उसका पार्ट है। बट देखो, अगर आप इसको यहाँ छोड़ते हैं, इसको यहाँ छोड़ते हैं तो difference of two matrices define नहीं होता, क्योंकि बुक ने कहा है निगेटिव करके जोड़ो। और इसको यहाँ पकड़ते हैं तो स्केलर मल्टीप्लिकेशन कहेगा पहले मुझे सिखा, तब ये सीखने में आएगा। तो कहीं ना कहीं किसी को तो डायरेक्ट उठाना ही पड़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि सारी चीजें इंटरकनेक्टेड हैं। तो स्केलर मल्टीप्लिकेशन का पार्ट है, लेकिन इसको डिटेल में तो मैं बाद में बताऊँगा, अभी मल्टीप्लिकेशन शुरू होगा। अभी निगेटिव ऑफ ए मैट्रिक्स समझा रहा हूँ, स्केलर मल्टीप्लिकेशन शॉर्ट में समझ लो, किसी स्केलर से गुणा करना, सारे के सारे एलिमेंट्स को किसी स्केलर क्या होता है, कोई भी कांस्टेंट नंबर के के नाम का कोई कांस्टेंट नंबर, उससे मल्टीप्लाई करना ही स्केलर मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिक्स होता है। ठीक है, शॉर्ट में समझ लिया, आप डिटेल में वहाँ पे देखेंगे। ठीक है, क्या कहता है, the negative of a matrix, किसी भी मैट्रिक्स का निगेटिव करना हो ना, जैसे मान लो ये मैट्रिक्स है स्टैंडर्ड फॉर्म में, जनरल फॉर्म में, तो भी एक मैट्रिक्स मिलेगी, ये मैट्रिक्स का निगेटिव मैट्रिक्स ही मिलेगी। तो वो जो मैट्रिक्स अगर आपने ए रखी है तो निगेटिव क्या माना जाएगा, माइनस ए। और माइनस ए करने के लिए आप कुछ मत करो, मैट्रिक्स ए को एक स्केलर माइनस वन से गुणा करा दो, minus one is also constant scalar. और गुणा कराओगे तो क्या होगा, आपने जैसे मैट्रिक्स की जनरल फॉर्म लिखी ना, तो कुछ भी नहीं होगा, अंदर जो एलिमेंट्स बैठे हैं, अंदर जो एलिमेंट्स बैठे हैं, हर एक एलिमेंट माइनस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। और जैसे ही हर एक एलिमेंट माइनस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो जो ए आई जे नाम का जो एलिमेंट था अंदर, अब वो माइनस ए आई जे की तरह दिखाई देगा। अब आई कुछ भी लो, जे कुछ भी लो, आई कुछ भी लो, for any I varying from one to M, for any J varying from one to N, that means सबके लिए लागू करना है, किसी को नहीं छोड़ना है, चुन चुन के नेगेटिव करना है। ठीक है, इसको भी नेगेटिव, इसको भी नेगेटिव, इसको भी नेगेटिव, ऐसे नहीं कि सर दस बीस कर लिए दो चार छोड़ दें, नहीं, सबको सबको नेगेटिव करना है। तो वेरी इजी, ठीक है ना, बिल्कुल बच्चों वाली चीजें लग रही होंगी, है ना, और हैं भी, हैं भी, बस एक सिस्टम याद रखना है, नई चीज है तो उसमें भाई सपोज करो मैंने कोई, सपोज करो कोई खाना बनाता है, अब उसको बहुत प्रैक्टिस है खाना बनाने की, अब कोई नई डिश वो तैयार कर रहा है तो उसको तो बस हिंट ही देना है ना भाई इसमें ऐसे करना है, बाकी उसको सब कुछ थोड़ा बताना भाई गैस भी जलाना होता है, भाई नमक ऐसे डालना होता है, भाई है ना मिर्च ऐसे डालनी होती है, हल्दी ऐसे डालनी, ये उसको नहीं बताना, बेसिक्स तो वो जानता है, बस चीजों को बस उसको हल्का सा हिंट देना है क्योंकि नई चीज है, तो बस वही मुझे आपको करना है, हल्का सा हिंट देना है। बाकी पहली दूसरी तीसरी दो तीन एक्सरसाइजेस तो बिल्कुल बेसिक है, कुछ एडवांस शुरू होगा तो चौथी पांचवी छठी में फिर भी हमको लग सकता है कि कुछ नई चीज है। ठीक है, क्लियर, समझ गए? अब इन सिंपल टर्म सुन लो, सरल सी भाषा में बात करें तो एक मैट्रिक्स को नेगेटिव करने का मतलब means to multiply each element of the matrix by minus one या फिर दूसरे शब्दों में कहे to perform the negative of each element of the matrix her matrix के हर एक एलिमेंट का निगेटिव करना ही मैट्रिक्स का निगेटिव करना है। सरल सी भाषा हो गई? ओके अब नेगेटिव ऑफ़ अ मैट्रिक्स समझ गए हो तो आ जाओ डिफरेंस ऑफ़ टू मैट्रिसेस पे बात करते हैं सेकंड ऑपरेशन भाई नेगेटिव ऑफ़ मैट्रिक्स कोई ऑपरेशन नहीं था, ये तो अलग से एक चीज़ टॉपिक समझाने का था, है ना? सेकंड ऑपरेशन क्या है? एडिशन के बाद क्या आता है? Difference of two matrices difference का मतलब क्या होता है? जैसा कि मैंने आपको कहा कि दो मैट्रिक्स को जोड़ना या दो नंबर्स को जोड़ना, ओ, दो नंबर्स को घटाना मतलब डिफरेंस करना है तो उसने कैसे समझाया है? आपने नेगेटिव करना सीख लिया ना? उसने कहा कि पाँच में से तीन को घटाओ तो जिसमें से घटा रहे हो वो तो एज इट इज़ लिखो, जिसे घटा रहे हो ना उसका नेगेटिव करो और फिर दोनों का एडिशन करो। बात तो वही क्या कह रहा है? The difference of two matrices A and B अब दो मैट्रिसेस ले रहा हूँ मैं एंड नोटिस करो M by N M by N order इधर भी सेम होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली तो जोड़ रहे हो ना नेगेटिव करके जोड़ रहे हो कि नहीं जोड़ रहे हो? तो जोड़ना, जोड़ने में ऑर्डर सेम होना चाहिए, ऊपर चेक कर लिया तो फिर अब अल्टीमेटली जब जोड़ना है तो इधर भी ऑर्डर सेम होना चाहिए, ठीक है? तो ए अगर एक मैट्रिक्स है तो उसके एलिमेंट्स को ऐसे डिनोट करा दिया बी अगर एक मैट्रिक्स है उसके एलिमेंट्स को ऐसे डिनोट कर दिया। अब इन दोनों का डिफरेंस अगर मैं करना चाहूँ तो इसका मतलब है कि एडिशन करो आप तो किसका? मैट्रिक्स ए का और मैट्रिक्स बी के नेगेटिव का, समझे? उल्टा भी हो सकता है वाइसी वर्सा भी हो सकता है, क्योंकि ज़रूरी थोड़ा ना ए माइनस बी करवाए बी माइनस ए भी तो करा सकता है। तो अगर ए माइनस बी करवा रहा है तो ए प्लस माइनस बी और बी माइनस ए करा रहा है तो बी प्लस माइनस ए ठीक है? भाई डिफरेंस तो कॉम्पिटेटिव थोड़ा ना होता है, सीखा है ना अपन ने तो दो अलग अलग चीज़ें मिलेंगी अपने को वहाँ से तो वाइसी वर्सा भी लिख दिया। इसका रिज़ल्ट क्या आएगा? तीसरा मैट्रिक्स आएगी और वो भी सेम ऑर्डर की आएगी। वो दोनों मैट्रिक्सेस में M by N M by N को होनी चाहिए और तीसरी मैट्रिक्स भी सेम ऑर्डर की एम बाई एन टाइप की होनी चाहिए। And it results in a third matrix and it results in a third matrix C जिसके एलिमेंट्स को सी आई जैसे डिनोट करा सकते हैं and that should also be the order of the same M by N ठीक है, अब सच दैट अब करते क्या है, उसमें करना क्या है सर, ये तो बातें हो गई, अब करना क्या है, करना कुछ नहीं है, पहली मैट्रिक्स के हर एक एलिमेंट को लेना है और दूसरे मैट्रिक्स के हर एक एलिमेंट को लेना है और उनको घटाना है। तो उसका मतलब है जिसमें से घटा रहे हो उस एलिमेंट को तो छेड़ो ही मत, जिसे घटा रहे हो उसका नेगेटिव करो और एंड में उसको जोड़ो। ऐसा करने से कोई तीसरा एलिमेंट मिलेगा सी आई जे। सीक्वेंस सेम होना चाहिए, आई जे आई जे, और इसलिए लगा दिया क्योंकि दो तरीके से डिफरेंस होता है, एक A I J minus B I J होता है और एक B I J minus A I J. तो दो तरीके से हो जाएगा, B I J minus A I J हो जाए। तो अब की बार इसको मत छेड़ो और इसका नेगेटिव करो और अल्टीमेटली जोड़ो और किसी को मत छोड़ना। हर प्रकार के आई को कवर करना, हर प्रकार यानी हर रो को कवर करना, हर कॉलम को कवर करना, that means her element को कवर करना। सारी रोज एंड सारी कॉलम्स कवर होंगे तो कोई एलिमेंट छूट नहीं सकता ना। वेरी इजी, बताओ कोई डाउट? एडिशन और सब्ट्रैक्शन समझ में आया क्या?
बोलो। अच्छा इसमें भी हम वो नोट डाल के लिखेंगे कि लाइक एडिशन एडिशन की तरह ही डिफरेंस ऑफ़ टू Matrices भी डिफाइंड तब ही होगा। Only when only when they are of the same order तभी डिफाइन होगा जब सेम ऑर्डर में। और सिंपल टर्म्स में बात करें तो दो Matrices का डिफरेंस करने का मतलब होता है उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स का डिफरेंस करना। अभी मैट्रिक्स को कैसे घटाओगे? एलिमेंट्स को तो घटाओगे। ठीक है? वेरी इजी ओके अब क्या दो ऑपरेशन हो गए? एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लीकेशन पे चलें? नहीं चलेंगे। पहले प्रॉपर्टीज़ देखेंगे। प्रॉपर्टीज़ ऑफ़ एडिशन क्या कहूँगा मैं? Properties of addition of two मतलब प्रॉपर्टीज़ ऑफ़ मैट्रिक्स एडिशन छोटी मोटी बातें अपन ने पहले कई चीज़ों की प्रॉपर्टी सीखी है कम्यूटेटिव लॉ सेट्स में सीखी थी क्लास इलेवेंथ में। फिर हमने कब सीखी थी? कॉम्प्लेक्स नंबर्स में सीखी थी। कॉम्प्लेक्स नंबर्स को जोड़ते हैं, घटाते हैं, गुणा करते हैं तो कम्यूटेटिव होता ही नहीं होता। ये उधर भी सीखी थी वो कि वही चीज़ें घूम फिर के आ रही है। सो कम्यूटेटिव लॉ है पहला। क्या कह रहा है? दो Matrices का कम्यूटेटिव लॉ क्या होता है वो बताने की ज़रूरत है क्या? क्या होता है बोलो? सेम चीज़ है। उल्टा फुल्टा करके अगर सेम चीज़ आ रही है तो वो कम्यूटेटिव लॉ फॉलो करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो matrix addition commutative law follow करेगा, टिक मार्क लग गया, करेगा। क्या कह रहा है कि एडिशन ऑफ़ टू Matrices, एक मैट्रिक्स ये ले लो, दूसरी मैट्रिक्स ये ले लो, follows the commutative law, follows the commutative law. That means चाहे से मैं ए प्लस बी करूँ और चाहे से मैं बी प्लस ए करूँ, we will get the same answer. चाहे से मैं ए प्लस बी करूँ या मैं बी प्लस ए करूँ, I will get the same answer. ठीक है। अब इसको कई बार देखो, ये तो वैसे तो बहुत ही रेयरेस्ट चांस है कि कोई प्रूव करने के लिए कह दे कि मैट्रिक्स एडिशन का जो मैट्रिक्स एडिशन है कम्यूटेटिव लॉ प्रूव फॉलो करता है, प्रूव करके दिखाओ। बट अगर करने के लिए कह दे तो कुछ भी नहीं करना। अभी जैसे मैंने मैट्रिक्स को जोड़ के दिखाया था, पहले इसको क्या लिख दिया, देखो इस तरीके से जोड़ेंगे हम, इस तरीके से प्रूव करेंगे। ए प्लस बी को हमको प्रूव करना है बी प्लस ए, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो ए की जनरल फॉर्म लिख दूँगा जो क्या होती है, ए आई जे, ऑर्डर ले लिया एम बाई एन, और फिर बी की भी मैं जनरल फॉर्म ले लूँगा, क्या होती है बी आई जे, और ऑर्डर इसका भी ले लिया मैंने एम बाई एन। ठीक है, अब जोड़ने का मतलब अभी अभी कहा था मैंने अंदर के एलिमेंट्स को जोड़ना है, मैट्रिक्स जोड़ने का मतलब अंदर के एलिमेंट्स को जोड़ना है, तो ये जुड़ के ऐसे हो जाएगा, अंदर के एलिमेंट्स हो जाएँगे A I J plus B I J, अंदर के एलिमेंट्स हो जाएँगे I J plus B I J, और उसके बाद फिर जो मेरे को ऑर्डर मिलेगा वो भी सेम मिलेगा। अब पहले तो मैट्रिक्स जोड़ रहा था, अब तो ये दो रियल नंबर जोड़ रहे हैं, और दो रियल नंबर का जोड़ने का एडिशन कम्यूटेटिव होता है, ये तो बहुत पहले सिक्स सेवन्थ में पढ़ चुके हैं, तो उसको थोड़ा ना प्रूव करना है। तो अगर मेरे को दो प्लस तीन लिखा हुआ है तो मैं तो उसको अगली स्टेप में तीन प्लस दो लिख दूँगा ना मैथ्स में, तो इलेवंथ क्लास में ट्वेल्थ क्लास में आने के बाद तो उसको प्रूव थोड़ा करना है मुझे। सो मैं इसको उल्टा करके लिख देता हूँ, ये लो B I J plus A I J.
ठीक है, अब वापस अलग अलग कर देता हूँ। बी मतलब पहले तो मैट्रिक्स फॉर्म में, जनरल फॉर्म में अलग अलग, और एट लास्ट मैं फिर इसकी, इसका एक नाम लिख देता हूँ, जो भी नाम ऊपर मैंने लिखा था बी प्लस। सर मजाक कर रहे हो क्या? मजाक ही लग रहा है एक तरीके से, ऐसे ही प्रूव होता है, ऐसे ही प्रूव होता है। तो सर फिर जब आप उल्टा कर रहे थे, देखो यहाँ पे आगे मैंने उल्टा किया है, किस जगह आगे मैंने उल्टा किया है, इस जगह आके। तो सर पहले ही करते थे फिर, अगर उल्टा ही कर रहे हो तो पहले ही कर देते। तो बेटा ये तो नंबर है, वो मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स का एडिशन तो प्रूव करना है, नंबर का एडिशन प्रूव करने की जरूरत नहीं है, बहुत पहले प्रूव हो चुका है। तो इसको लिख सकता हूँ नंबर में कन्वर्ट करने के बाद, अब उसको कर सकता हूँ उल्टा फुल्टा, लेकिन मैट्रिक्स को डायरेक्ट नहीं कर सकता हूँ। तो मैट्रिक्स को पहले नंबर में कन्वर्ट किया, नंबर मतलब, नंबर मतलब एलिमेंट फॉर्म में कन्वर्ट किया, फिर एलिमेंट फॉर्म में कम्यूटेटिव लॉ लगाया, और फिर वहाँ से वापस मैट्रिक्स क्रिएट कर दी। तो ये A plus B equal to B plus A prove हो गया कि कम्यूटेटिव लॉ फॉलो करता है। और ऐसे ही एसोसिएटिव लॉ प्रूव करेंगे, ऐसे ही बाकी सारी चीजें करेंगे। ठीक है, वेरी इजी। चलो देख लो, जैसे कि मुझे ए प्लस बी करना है, ठीक है, तो मैंने ए की जनरल फॉर्म लिखी पहले, ऑर्डर सेम लिखना ही है, ये तो पता है ही। ए की मैंने जनरल फॉर्म लिखी, ये हो गई, बी की मैंने जनरल फॉर्म लिखी, ये हो गई। अब एडिशन करने का मतलब ऊपर समझ ही गए थे, एलिमेंट को एलिमेंट से जोड़ना, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को जोड़ना, जुड़ गया। अब ये नंबर है, नंबर है तो कम्यूटेटिव लॉ फॉलो लगा दिया मैंने, कम्यूटेटिव लॉ लग गया। अब वापस अलग अलग कर दिया, वापस अलग अलग कर दिया, वापस नाम लिख दिया, that is A plus B बराबर बी प्लस, प्रूव हो गया। ठीक है, चलें सेकंड लॉ पे। एसोसिएटिव लॉ वैसे क्या होता है बताओ, बस आपको ये बताना चाहिए कम्यूटेटिव लॉ क्या होता है, एसोसिएटिव लॉ क्या होता है, उसके बाद तो फिर क्या है फॉलो होगा नहीं होगा तो आप खुद कॉमन सेंस से पता लगा लोगे। तो एसोसिएटिव लॉ क्या होता है पहले तो बताओ। तीन होते हैं, तीन मैट्रिसेस लेनी पड़ेगी मतलब, हाँ मतलब मेरे को तीन को जोड़ना है तो मैं इन दोनों को जोड़ के इसमें जोड़ूं या मैं इन दोनों को जोड़ के इसमें जोड़ूं, फर्क नहीं पड़ेगा, सेम आंसर आएगा। <laughs> क्योंकि इन शॉर्ट अगर मेरे को तीन नंबर्स को जोड़ना है तो मैं कितनी भी फास्ट कैलकुलेशन कर लूं, लेकिन एक बार में तो दो को ही जोड़ूँगा, एक बार में तो बाइनरी ऑपरेशन ही लगेगा। बाइनरी ऑपरेशन आपके कट गया था लास्ट ईयर शायद, बाइनरी ऑपरेशन आपके रिलेशन है इस साल, सॉरी मतलब इस साल कट गया, फर्स्ट एक्सरसाइज फर्स्ट चैप्टर में हुआ करता था दो साल पहले, जो आपके पिछले साल तो ओमिट हो गया, इस साल किताब से हट गया, है ना। तो बाइनरी ऑपरेशन क्या होता है, जो दो पे लगे, तो हम एडिशन कभी भी करें, तीन का क्या तीस का भी कर लें, एक बार में तो हम बाइनरी लगाते हैं, है ना। मन के अंदर चाहे कैलकुलेशन फास्ट कर लें और हमने फटाफट आंसर दे दिया, सामने वाले को लगा कि इसने चार नंबर को एक साथ जोड़ा है, लेकिन हमारे मन के अंदर, हमारे दिमाग के अंदर जो कैलकुलेशन चली वो एक बार में बाइनरी ही चली। तो अगर मेरे को तीन मैट्रिसेस को जोड़ना है like A plus B plus C, तो आप कितने भी फास्ट क्यों ना हो, आपको क्या करना पड़ेगा? बाइनरी लगाना पड़ेगा। तो ये क्या कह रहा है? चाहे से आप बाइनरी मतलब दो को एक बार में जोड़ना पड़ेगा। तो ये क्या कह रहा है? चाहे से आप एक बार में ए प्लस बी जोड़ो और चाहे से और फिर जो आंसर है उसको सी से जोड़ो और चाहे से आप पहली बार में बी प्लस सी जोड़ो और जो आंसर है उसको फिर ए से जोड़ो you will get the same answer ये होता है एसोसिएटिव लॉ यानी एसोसिएशन चाहे से आप इसका करो या उसका करो you will get the same answer क्या कहता है? The addition of three matrices तीन लेनी पड़ेगी, बताया अभी मैंने। पहली मैट्रिक्स ये, दूसरी मैट्रिक्स ये, तीसरी का सी नाम रख दिया। मैच करने वाली बात यह है कि एडिशन चल रहा है तो ऑर्डर मैंने सबका सेम रखा है, अंदर सीक्वेंस मैंने सबका सेम रखा है, ये दो चीजें मैच करने वाली। तो ये एसोसिएटिव लॉ फॉलो करेगा करेगा। और इसको प्रूव करने के लिए आ जाए सेम टू सेम, अभी जैसे मजाक किया था कम्यूटेटिव लॉ में, ये थोड़ा बड़ा मजाक करना है इसमें, ठीक है। देखो ये जोक की तरह लगेगा आपको, देखो क्या किया मैंने, ए प्लस बी, पहले तो मैंने ए प्लस बी को जोड़ा है ना, प्लस सी किया, तो फिर मैंने क्या किया, मैंने इसकी जनरल फॉर्म लिखी, और जनरल फॉर्म को जोड़ने का तरीका भी पिछले पीछे सीख के आए अपन, क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को जोड़ के रखना पड़ेगा, और जो तीसरी मैट्रिक्स है उसको कॉपी पेस्ट करते जा रहे हैं हम, करते जा रहे हैं, यहाँ तक ले आए। अब, अब ये भी एक मैट्रिक्स हो गई और ये भी एक मैट्रिक्स हो गई, अब इन दोनों को जोड़ना है, तो इन दोनों को जोड़ना है तो इनके एलिमेंट्स को जोड़ना है, तो कुल मिला के इस पोजीशन पे आ गया मैं। अब अंदर जोड़ने के बाद तो ये तीन नंबर है, और तीन नंबरों का जो सम होता है वो एसोसिएटिव लॉ फॉलो करता है। मैं मैट्रिक्स में एसोसिएटिव लॉ प्रूव करना है तो नंबर्स में एसोसिएटिव लॉ डायरेक्ट प्रूफ्ड माना जाएगा कि हाँ ये तो प्रूव्ड है, ये तो होता है। तो फिर मैं क्या करूंगा, अंदर जाने के बाद अब ब्रैकेट जो स्टार्ट मैंने ब्रैकेट यहां से किया था, अब मैं अंदर जाने के बाद ब्रैकेट में यहां लगा दूंगा, क्योंकि प्रूव मुझे वहां जाके कर, उस चीज को जाके करना है, समझ गए। फिर वापस अब अलग अलग करना शुरू करो, यहां तक तो आके मिलाया है, अब वापस तोड़ना शुरू करो, करें तोड़ना शुरू। तो क्या करूंगा मैं, मैं इसको तो अलग लिख दूंगा और इस इन दोनों के सम की एक अलग मैट्रिक्स बना दूंगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करूंगा, ब्रैकेट लगा दूंगा, मतलब इनको भी मैं अलग अलग कर दूंगा और ब्रैकेट इस प्रकार से एक ब्रैकेट लगा दूंगा, ठीक है। उसके बाद फिर मैं नाम लिख दूंगा जस्ट, इसका नाम क्या है ए, उसका नाम क्या है बी प्लस सी। तो स्टार्ट मैंने किया था ए प्लस बी पे ब्रैकेट था, खत्म मैंने किया उसमें बी प्लस सी पे ब्रैकेट है। तो that is A plus B plus C को चाहे ऐसा ऐड करो चाहे वैसा ऐड करो, जैसे इधर ब्रैकेट लगा के ऐड करो चाहे इधर, you will get the same answer. Associative law follow हो गया, सो कम्यूटेटिव लॉ फॉलो हो गया, एसोसिएटिव लॉ फॉलो हो गया, दो लॉ फॉलो हो गए। चलें आगे, ओके नेक्स्ट थिंग is, अब एडिटिव आइडेंटिटी और एडिटिव इनवर्स, ये चीजें हमने कहाँ सीखी थी इससे पहले? कहीं नहीं, कहीं नहीं सीखी। मैं बाइनरी ऑपरेशंस में होती थी लेकिन वो तो कट गया, लेकिन उसके अलावा भी कहीं नहीं सीखी तो होगी, ऐसा तो नहीं सकता नहीं सीखी हो। कॉम्प्लेक्स नंबर्स में सीखी थी, सेट्स में भी सीखी थी, याद करो, नहीं सीखी थी? चलो, तो सबसे पहले तो फिर आप ये सीखो आइडेंटिटी क्या होता है।
बोलो, मैथ्स में आइडेंटिटी को क्या कहते हैं? नहीं पता? मैथ्स में आइडेंटिटी एक ऐसी चीज़ होती है, अब चीज़ मतलब वो नंबर भी हो सकता है, वो मैट्रिक्स, अभी मैट्रिक्स पढ़ रहे हैं तो मैट्रिक्स आ जाएगा, कल को कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ेंगे तो वो कॉम्प्लेक्स नंबर आ जाएगा, कल को सेट्स पढ़ेंगे तो वो एक सेट बन जाएगा, है ना। यानी अभी मैं एक चीज़ से डिनोट कर रहा हूँ, कोई भी ऐसी चीज़, आइडेंटिटी बोले तो कोई भी ऐसी चीज़ जो किसी भी दूसरी चीज़ के सिमिलर नेचर की चीज़, जैसे मैट्रिक्स है तो मैट्रिक्स के साथ, सेट्स है तो सेट्स के साथ, कॉम्प्लेक्स नंबर है तो कॉम्प्लेक्स नंबर, तो एक ऐसी चीज़ जो सिमिलर नेचर की किसी दूसरी चीज़ के साथ जब एसोसिएट हो, उसके साथ उसके साथ शामिल हो, तो सामने वाली चीज़ की आइडेंटिटी ना बदले। आइडेंटिटी मतलब एक, एक ऐसी चीज़ जो सामने वाली चीज़ की आइडेंटिटी ना बदले उससे एसोसिएट होते टाइम। अब आइडेंटिटी समझ गए तो एडिटिव आइडेंटिटी क्या है? एडिटिव आइडेंटिटी मतलब एक ऐसी चीज़ जो सामने वाले से जुड़कर उसकी आइडेंटिटी ना बदले। और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी आएगा तो वो एक ऐसी चीज़ जो सामने वाली चीज़ से मल्टीप्लाई होकर उसकी आइडेंटिटी ना बदले, बदलनी नहीं चाहिए। अब आप मैथ्स में सोचो, ऐसी कौन सा नंबर होता है जो सामने वाले नंबर से जुड़ जाए तो उसकी आइडेंटिटी ना बदले, मतलब वो नंबर सेम टू सेम ही रह जाए। वन को मैं थ्री में जोड़ूँगा तो थ्री रह जाएगा, जोड़ना ज़ीरो। तो मैथ्स में ज़ीरो ही एडिटिव आइडेंटिटी कहलाता है, तो Matrices में ज़ीरो मैट्रिक्स एडिटिव आइडेंटिटी कहलाता है। वेरी इजी, मतलब आपको एक ऐसी मैट्रिक्स जोड़नी है, सोचनी है, जो किसी भी दूसरे मैट्रिक्स में ऐड होने के बाद उस दूसरी मैट्रिक्स की आइडेंटिटी नहीं बदलती, जैसी है वैसी की वैसी रह, रह जाती है वो। तो फिर ऐसी मैट्रिक्स ऑब्वियसली मुझे क्या मिलेगी, नल मैट्रिक्स या जीरो मैट्रिक्स, जिसको लेटर ओ से डिनोट कराया जाता है। एडिटिव आइडेंटिटी समझ गए? समझ गए? देखो क्या कहता है, the additive identity is a matrix, क्योंकि मैट्रिक्स की दुनिया की बात हो रही है तो अभी ये भी एक मैट्रिक्स है, which on adding to any other matrix, किसी दूसरी मैट्रिक्स में जब इसको जोड़ दें, does not change the identity of that matrix, उस मैट्रिक्स की आइडेंटिटी ना बदले, ना बदले। तो मान लो कि मैंने एक मैट्रिक्स ले ली कोई भी, बी एनी मैट्रिक्स, तो इसके अंदर अगर मैं ओ जोड़ दूँ तो इसकी आइडेंटिटी बदलेगी क्या? Then we can see that, अच्छा जोड़ना कॉम्यूटेटिव तरीके से, इधर से भी उधर से भी। लाइक like अगर मैंने कहा कि सर ऐसी मैट्रिक्स मुझे एक बी मिल गई, तो बी मिल गई तो तेरे को ए में बी इधर से भी जोड़ के देखना है, उधर से भी जोड़ के देखना है, मतलब ए प्लस बी भी करके देखना है और बी प्लस ए भी करके देखना है। तो ये चीज क्लियर हो गई कि ए प्लस बी और B plus A same answer देना चाहिए। तो ये चीज क्लियर हो गई कि एडिटिव आइडेंटिटी या किसी भी प्रकार की आइडेंटिटी वैलिड तभी होती है जब वो ऑपरेशन कॉम्यूटेटिव हो।
तो एडिशन कॉम्यूटेटिव था ना, इसीलिए यहाँ पे इस चीज़ की बात की जा रही है। डिफरेंस कॉम्यूटेटिव नहीं होता है, माइनस करना कॉम्यूटेटिव नहीं होता है, तो कभी भी डिफरेंस आइडेंटिटी की बात नहीं की जाती। कॉम्यूटेटिव लॉ फॉलो होगा तब ही उस ऑपरेशन की आइडेंटिटी की बात करी जाएगी, ठीक है। तो विच ऑन एडिंग मतलब ए के साथ मैं ओ ऐसे जोड़ूं या कॉम्यूटेटिव तरीके से वैसे जोड़ूं, दोनों ही तरीके से इस ए मैट्रिक्स की आइडेंटिटी नहीं बदल रही, ए आज भी ए ही है। तो अगर ऐसा हो रहा है तो मैं क्या कहूँगा, ज़ीरो मैट्रिक्स यानी कि नल मैट्रिक्स जो है, ज़ीरो मैट्रिक्स कर दो, नल मैट्रिक्स कर दो, लेकिन ऑर्डर सेम होना चाहिए उसका, ऑफ़ द सेम ऑर्डर, क्योंकि जुड़ना तो सेम ऑर्डर में होना ही पड़ेगा, is the additive identity of the matrix A. ये इस मैट्रिक्स ए की एडिटिव आइडेंटिटी, और मैट्रिक्स ए क्या ली थी, एनी मैट्रिक्स ली थी, दैट मींस नल मैट्रिक्स किसी भी मैट्रिक्स की एडिटिव आइडेंटिटी हो सकती है। बस जिस मैट्रिक्स की आप एडिटिव आइडेंटिटी की बात कर रहे हो उसका जो ऑर्डर है नल मैट्रिक्स का भी वही ऑर्डर लेना पड़ेगा। नल मैट्रिक्स के तो बहुत सारे ऑर्डर हो सकते हैं ना, zero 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 रखना, हर एक एलिमेंट ज़ीरो होता है, लेकिन ऑर्डर क्या लूँ, जो दूसरी मैट्रिक्स जिसकी आइडेंटिटी की, जिसकी आइडेंटिटी चाहिए आपको, आपको टू बाय थ्री मैट्रिक्स के ऑर्डर की मैट्रिक्स की आइडेंटिटी चाहिए तो आप एक नल मैट्रिक्स भी टू बाय थ्री ऑर्डर की ही रखेंगे और कहेंगे कि भाई साहब ये इसकी आइडेंटिटी। समझ आया आइडेंटिटी, समझ आया क्या होती है आइडेंटिटी? उसकी आइडेंटिटी, उसकी आईडी ना बदले, उसकी शक्ल ना बदले। आईडी मतलब क्या होती है, आइडेंटिटी पहचान, शक्ल, उसकी शक्ल ना बदले, ज्यों की त्यों ही छोड़ दें। अच्छा, तो फिर मैट्रिसेस की दुनिया में वो आइडेंटिटी मिली आपको, एडिटिव आइडेंटिटी मिली, कौन मिली? Zero matrix. Zero is not a matrix, zero matrix is a matrix, zero matrix. अगर रियल नंबर्स की बात करते हैं तो जीरो होता है, जीरो मैट्रिक्स या फिर null matrix, N U double L null. Done. अब जैसे ही हमने एडिटिव आइडेंटिटी सीखा तो एडिटिव इनवर्स आ जाता है। ये दोनों साथ में ही चलेंगे और दोनों तभी चलेंगे जब कम्यूटेटिव लॉ फॉलो हो रहा है। तो किस किसमें फॉलो होता है, एडिशन में और मल्टीप्लीकेशन में, ये अंडरस्टूड होगा आपको, है ना। तो एडिशन और मल्टीप्लीकेशन में फॉलो नहीं, मल्टीप्लीकेशन में फॉलो होगा क्या? मल्टीप्लीकेशन में फॉलो, हाँ मल्टीप्लीकेशन में हमेशा फॉलो नहीं होगा, अभी मल्टीप्लीकेशन सिखाएँगे क्योंकि मल्टीप्लीकेशन में ऑर्डर मैटर करता है ना, लेकिन एडिशन में तो ऑर्डर सेम ही होना चाहिए, तो उसमें तो हमेशा फॉलो होगा, ठीक है। अब एडिटिव इनवर्स सोचो, सुनो ध्यान से, देखो एडिटिव इनवर्स एक ऐसी चीज है, वापस मैट्रिक्स है तो फिर मैट्रिक्स ही है वो चीज जो किसी और मैट्रिक्स से अभी भी ऐड हो रही है, एडिटिव है तो, और जुड़ के आंसर क्या दे रही है, एडिटिव आइडेंटिटी आंसर दे रही है। अब एडिटिव आइडेंटिटी बता चुका हूँ मैं क्या है, नल मैट्रिक्स। दैट मीन्स ऐसी मैट्रिक्स सोचनी है जो किसी से जुड़ के नल मैट्रिक्स के रूप में आंसर दे। सोचो, नेगेटिव ऑफ दैट मैट्रिक्स. जैसे नंबर सोचो, मैं पाँच में क्या जोड़ूं कि जीरो आ जाए, माइनस फाइव तो किसी भी नंबर का निगेटिव ही उसका इनवर्स एडिटिव इनवर्स कहलाता है। इनवर्स मत बोलो केवल, क्योंकि इनवर्स तो दो तरीके के होते हैं एडिटिव इनवर्स और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स और याद रहे, अगर आप एडिटिव और मल्टीप्लिकेटिव वर्ड यूज़ ना करके सिंपली इनवर्स कह दोगे ना तो बाय डिफ़ॉल्ट वो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है, फिर वो एडिटिव इनवर्स नहीं है। समझे? तो फिर एडिटिव इनवर्स में तो बोलना हंड्रेड परसेंट ज़रूरी है एडिटिव इनवर्स मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में बोलो ना बोलो अंडरस्टूड है कि वो मल्टीप्लिकेटिव ठीक है? तो किसी भी नंबर का एडिटिव इनवर्स उसी नंबर का निगेटिव होता है। तो किसी भी मैट्रिक्स का एडिटिव इनवर्स उसी मैट्रिक्स की निगेटिव मैट्रिक्स होती है और निगेटिव मैट्रिक्स करना सिखा दिया। समझे क्या? ठीक है, पढ़ो। The additive inverse is a matrix which on adding to a given matrix results in the additive identity, that means the zero या null matrix. Result आना चाहिए एडिटिव आइडेंटिटी और एडिटिव आइडेंटिटी से पिछले पॉइंट में बता दिया क्या है नल मैट्रिक्स तो रिज़ल्ट आना चाहिए नल मैट्रिक्स अब नल मैट्रिक्स रिज़ल्ट आने के लिए हम क्या जोड़ेंगे? ऑब्वियसली उस मैट्रिक्स का नेगेटिव जोड़ेंगे। ये अंडरस्टूड कॉमन सेंस की बात हो गई कि ए कोई भी मैट्रिक्स ले ली मैंने तो हम अच्छा कॉम्पिटेटिव तरीके से जोड़ के देखेंगे, है ना? इनवर्स में भी और आइडेंटिटी में भी। तो मैंने कॉम्पिटेटिव तरीके से जोड़ के देखा तो ए में मैंने माइनस ऐसे जोड़ के देखा और ए में मैंने माइनस है वैसे जोड़ के देखा। दोनों से ये ज़ीरो नहीं है ओ है ना? दोनों से नल मैट्रिक्स मिला मुझे। तो मैं क्या कह दूँगा कि भाई साहब ये जो माइनस ए है ना, ये इस ए का एडिटिव इनवर्स है। ये क्या है? ए का एडिटिव इनवर्स सो कंक्लूड करते हैं the negative of any matrix किसी भी मैट्रिक्स का निगेटिव जो होता है the negative of any matrix is the additive inverse of that given matrix conclusion हो गया, किसी भी मैट्रिक्स का निगेटिव ही उसके, उस मैट्रिक्स का एडिटिव इनवर्स कहलाया जाता है। तो इन शॉर्ट मुझे बताओ तो चार प्रॉपर्टीज़ सीखी हमने, दो प्रॉपर्टीज़ हैं और दो रिजल्ट्स हैं। एडिशन में दो प्रॉपर्टीज़ कौन सी कॉम्पिटेटिव लॉ फॉलो होता है और एसोसिएटिव लॉ फॉलो होता है। और एग्जिस्टेंस ऑफ़ एडिटिव आइडेंटिटी मतलब एडिशन की दुनिया में एडिटिव आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है, होती है। और कहाँ होती है, कौन सी होती है? नल मैट्रिक्स होती है। और एडिटिव इनवर्स भी मौजूद होता है। कहाँ होता है, कैसा होता है? जिस भी मैट्रिक्स का चाहिए उसका नेगेटिव करता हूँ। समझ गए? चलें, एडिशन हो गया, सब्ट्रैक्शन हो गया, प्रॉपर्टीज़ हो गई, नेगेटिव हो गया। अब बचता है मल्टीप्लीकेशन ओनली। और मल्टीप्लीकेशन दो तरीके से होता है। तो पहले होता है स्केलर मल्टीप्लीकेशन और बाद में होता है multiplication of two matrix matrix का मैट्रिक्स है मल्टीप्लीकेशन। देखो मल्टीप्लीकेशन की बात करूँगा, जैसे एक मैट्रिक्स है तो उसको मल्टीप्लाई करना है, तो या तो एक ये नंबर से मल्टीप्लाई होगा या फिर ये भी एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होगा, या तो नंबर से मल्टीप्लाई होगा या फिर मैट्रिक्स का मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई। तो इस तरीके से मल्टीप्लीकेशन दो तरीके के हो गए, एक को कहेंगे स्केलर मल्टीप्लीकेशन, एक को कहेंगे मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन। डन, स्टार्ट करें। So third and the last operation है, इसके बाद ये ऑपरेशन पूरा करने के बाद, मतलब दोनों तरह के मल्टीप्लीकेशन पूरे करने के बाद हम एक्सरसाइज स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, देखो Multiplication of matrices, multiplication of a matrix by a scalar, पहले टाइप का मल्टीप्लीकेशन, और मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू Matrices. मान लो तीन को करना है तो ऑब्वियसली पहले दो को ही करना पड़ेगा, समझे। अब स्केलर का मतलब तो मैं बता चुका हूं, अभी माइनस किया था तो माइनस वन से गुणा कर दिया था, यानी कि हर एक एलिमेंट को उस स्केलर से गुणा कर देना। वेरी इजी, बहुत ही सरल सी बात है। तो मल्टीप्लीकेशन ऑफ जो है वो ये है इन सारे टॉपिकों में और पूरी एक्सरसाइज में जो है वो ये है। तो इसके लिए थोड़ा सा एनर्जी बचा के रखो, मतलब, अ, सोच के रखो भाई ये आएगा तब थोड़ा सा ज्यादा फोकस करना है। बाकी ये तो स्केलर मल्टीप्लीकेशन तो अभी एक तरीके से नेगेटिव ऑफ, हालाँकि इसकी भी प्रॉपर्टी है दो, उसको देख लेंगे अभी फटाफट से। चलो स्टार्ट करते हैं। Multiplication of a matrix by a scalar, सब हेडिंग हो गई। क्या कहता है, एक मैट्रिक्स है, उसका किसी के नाम के स्केलर से गुणा करने का मतलब होता है एक दूसरी मैट्रिक्स मिलना, इस तरीके से मिलना कि उस मैट्रिक्स के साथ इसको गुणा करें। इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म लिखूँगा तो क्या बनेगा, चेक करो। इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म लिखूँगा तो ए आई जे होगा और इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म लिखूँगा तो बी आई। अब बी आई जे वो एलिमेंट है, इस सेट का एलिमेंट है, और ए आई जे इस सेट का एलिमेंट। अब देखो एलिमेंट्स बहुत सारे हैं, तो बहुत सारे हैं तो क्या करते हैं, मॉनिटर रख देते हैं क्लास में बहुत सारे, तो ये एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव है, उसके सारे एलिमेंट्स का एक प्रतिनिधि है जो उसके सारे एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये इसके सारे एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो ये इसका एलिमेंट, ये इसका एलिमेंट, तो इसका एलिमेंट मिलेगा जब उसके एलिमेंट को कैसे गुणा करोगे, और ऐसे हर एक एलिमेंट को करना है, सारे के सारे आई लेने, सारे के सारे जे लेने, ठीक है। यही होता है स्केलर मल्टीप्लिकेशन। सिंपल सी बात करूँ, मेरे पास एक मैट्रिक्स है वन थ्री सेवन नाइन, और किसी ने कहा इसको टू से मल्टीप्लाई करो, तो सबको करवा दो, two six fourteen and eighteen. तो ये एक अलग मैट्रिक्स आ गई, ये ए मैट्रिक्स थी तो ये एक अलग मैट्रिक्स मिल गई। मिली कैसे, बी आई जे जो इसका एलिमेंट था उसको उधर उसके ए आई जे एलिमेंट को टू से गुणा करके मिली। समझ गए, ठीक है। इन सिंपल टर्म्स की बात करें तो multiplication of a matrix by a scalar means multiplying each and every. Each and every पता है कब लगाते हैं, कुछ छूट ना पाए। ईच कब लगाते हैं कि सबको करना ही है, लेकिन क्या होता है ईच में एक ऐसा होता है कि शायद कोई छूट भी सकता है, लेकिन ईच एंड एवरी लगा दिया that means कोई एक्सेप्शन नहीं है, किसी को विशेष अधिकार प्राप्त नहीं है कि आप छूट जाओ ना, सबके लिए ये रूल अप्लाई होगा। Each and every element of the given matrix by the जो भी गिवन स्केलर दे रखा है, कोई भी गिवन स्केलर दे सकता है। डन। इसकी दो इजी सी प्रॉपर्टीज हैं जो कि रियल नंबर्स पे भी अप्लाई होती हैं, जो कि रियल नंबर्स पे भी अप्लाई होती है। क्या है देखो ध्यान से देखो, पहले मैं रियल नंबर्स में बता देता हूँ। देखो अगर मुझे two into three plus five करना है तो मैं कैसे कर सकता हूँ, two into three plus two into five कर सकता हूँ। पहली प्रॉपर्टी यही है स्केलर मल्टीप्लिकेशन। बस यहाँ पे ये तो स्केलर रहेगा, अंदर दो Matrices रहेंगी, ठीक है। अच्छा दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, अगर मुझे two into three, two into three प्लस फाइव करना है। तो बोलो क्या कर सकता हूँ मैं? कर सकता हूँ क्या इसको अलग अलग नहीं, ये नहीं। हाँ कर सकता हूँ। इसको ऐसे कर सकता हूँ क्या? टू फाइव जा प्लस थ्री फाइव जा कर सकता हूँ क्या? टू फाइव जा टेन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, और टेन और फिफ्टीन, और टू थ्री या सिक्स फाइव या थर्टी होता है, नहीं कर सकता हूँ। दूसरी प्रॉपर्टी क्या आती है? एक बार रुको, याद करने दो। देखो Matrices में ही समझ में आएगी, रियल नंबर्स में समझ में नहीं आएगी। देखो सिंपल सी बात है, अगर आपके पास कोई कांस्टेंट है के और दो Matrices का एडिशन हो रहा है, तो ये क्या कहता है, अलग अलग स्केलर मल्टीप्लीकेशन करवा दो दोनों का और फिर एंड में जोड़ दो। ये तो है property number one, scalar multiplication की प्रॉपर्टी नंबर वन। दूसरी प्रॉपर्टी में इसमें दो Matrices एक स्केलर लिया, दूसरी प्रॉपर्टी में दो स्केलर और एक मैट्रिक्स ले रहा है, दो स्केलर और एक मैट्रिक्स, कैसे? के प्लस एल और मैट्रिक्स एक ही ले ली सिंगल। अब ये क्या कह रहा है, अगेन वही के इंटू ए कर दो प्लस एल इंटू ए कर दो। समझे? समझे क्या? दो मैट्रिक्स और एक स्केलर में भी चलेगा और दो स्केलर और एक मैट्रिक्स में भी वो चलेगा। यही स्केलर मल्टीप्लिकेशन की दो प्रॉपर्टीज। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन होना चाहिए दोनों ही केस में, कहाँ पे? यहाँ पर और यहाँ पर। ऐसा ना हो कि ब्रैकेट के अंदर तो मल्टीप्लाई और बाहर प्लस है, वो अलाउड नहीं है। जैसे अभी हमने रियल नंबर में भी करके देखा, ब्रैकेट के अंदर तो हर हाल में एडिशन होना चाहिए, ब्रैकेट के बाहर, ब्रैकेट क्लोज होने के बाद हमेशा मल्टीप्लाई का साइन होना चाहिए, चाहे से दो स्केलर एक मैट्रिक्स है, चाहे से दो मैट्रिक्स एक स्केलर है। ठीक है, इसको अपन डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ से भी पढ़ते थे, याद करो, distribution of multiplication over addition, multiplication का एडिशन पे डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, पर कभी भी एडिशन का मल्टीप्लीकेशन पे डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। बोलो ऐसे नहीं कर सकता मैं, two plus three into five है तो मैं ऐसे नहीं कर सकता two into five plus three into five, ये नहीं, ये तो कर सकता हूं, ये कर सकता हूं क्या? नहीं, ये नहीं कर सकता हूं, हाँ कर सकता हूं, two into five plus three into five, ये तो कर सकता हूं क्योंकि बाहर मल्टीप्लाई का साइन है, लेकिन ये नहीं कर सकता हूं। Yes, two into three into अंदर हो और बाहर प्लस हो तो ये नहीं कर सकता हूं भाई, two plus five into three plus five, ये नहीं कर सकता, समझ गए? तो ये मल्टीप्लीकेशन का एडिशन पे डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, ये एडिशन का मल्टीप्लीकेशन पे डिस्ट्रीब्यूशन होता है। एडिशन का मल्टीप्लीकेशन पे डिस्ट्रीब्यूशन अलाउड नहीं है, लेकिन मल्टीप्लीकेशन का एडिशन पे डिस्ट्रीब्यूशन अलाउड। यही दो प्रॉपर्टीज, काफी टाइम दे दिया हमने छोटी सी चीज को, देखो फटाफट से। प्रॉपर्टीज ऑफ स्केलर मल्टीप्लीकेशन क्या कहता है, ध्यान से देखो, और इसको भी जोड़ेंगे, मतलब प्रूव करना हो तो वैसे ही करेंगे जैसे वो मजाक किया था वैसे ही मजाक करके इसको प्रूव करेंगे। फटाफट से देख लो क्या कह रहा है, दो Matrices को जोड़ के एक सिंगल स्केलर से गुणा करने का मतलब है उस स्केलर से दोनों को गुणा करके आखिरी में जोड़ दो। That means जोड़ के मल्टीप्लाई करने करना है तो आप मल्टीप्लाई करके जोड़ दो, बात एक ही है। अलग अलग मल्टीप्लाई करके जोड़ दो। प्रूव करना है तो जैसे मैंने एलएचएस उठा लिया एलएचएस उठा लिया, फिर मैंने इनकी दोनों की क्या लिख दी? जनरल फॉर्म लिख दी। जनरल फॉर्म लिख दी, उसके बाद फिर मैंने क्या किया, अब ये एक मैट्रिक्स है, ये एक मैट्रिक्स है तो मैंने इसको इससे गुणा करा दिया, ये इसको इससे गुणा कर, नहीं सॉरी जनरल फॉर्म लिखने के बाद मैंने क्या कर दिया, जोड़ दिया। जनरल फॉर्म लिखने के बाद मैंने क्या कर दिया, इनको जोड़ दिया। जोड़ दिया, अब जोड़ने के बाद अंदर ये नंबर है, अंदर ये नंबर है तो ये भी नंबर है तो नंबर नंबर से गुणा हो सकता है तो मैंने नंबर नंबर से गुणा कराया K into A I J plus B I J और नंबर, नंबरों की दुनिया में मल्टीप्लीकेशन का एडिशन पे डिस्ट्रीब्यूशन अलाउड होता है तो मैंने अलाउ कर दिया कर दिया। अब यहाँ से वापस तोड़ना शुरू करो। तो अब मैं क्या करूँगा, इस मैट्रिक्स को, अरे, इस मैट्रिक्स को अलग ले लूँगा, उस मैट्रिक्स को अलग ले लूँगा। इस मैट्रिक्स को, एक मिनट, सेकंड पे आ गया मैं। हम्म, अब मैं क्या करूँगा, इस मैट्रिक्स को अलग ले लूँगा, इस मैट्रिक्स को अलग ले लूँगा। इस मैट्रिक्स में से के बाहर निकाल दूँगा, इस मैट्रिक्स में से भी के बाहर निकाल दूँगा। इसका नाम लिख दूँगा, इसका नाम लिख दूँगा। Very easy so K into A plus B is equal to K A plus K B ठीक है? सेकंड में अब दो स्केलर लेने और एक मैट्रिक्स लेनी है। यानी के के ए प्लस एल दो तो लेने हैं मुझे स्केलर और मैट्रिक्स लेनी है। तो क्या हो जाएगा? K into A plus L into A इसको प्रूव करना हो तो वही के प्लस एल पहले तो मैंने मैट्रिक्स की जनरल फॉर्म लिख दी, फिर मैंने इसको अंदर मल्टीप्लाई करवाया। अब ये नंबर्स हैं तो नंबर्स में डिस्ट्रीब्यूशन चलता है तो K into A I J plus L into A I J फिर मैंने इनको अलग अलग करके मैट्रिक्स की जनरल फॉर्म में तोड़ा और जनरल फॉर्म में तोड़ने के बाद फिर मैंने उसमें से के और एल बाहर निकाला। के और एल बाहर निकाल के फिर मैंने सिंपली उसका नाम लिख दिया। ठीक है? के और एल को जैसे मैंने बाहर निकाला, फिर उसके बाद सिंपली मैंने इसका नाम लिख दिया। सो ये भी प्रॉपर्टी हो गई प्रूव। ठीक है? समझ में आ रहा है ना? ओके अब last in the final and the most important topic बिल्कुल तबीयत से समझना। अभी बीस मिनट है समझने के लिए उसको, और बीस मिनट में समझ में आ सकता है। हालाँकि प्रॉपर्टीज़ है उसकी देखेंगे, अगर कुछ भी नहीं समझ में आया तो बता देना, अब थोड़ा स्लो चल लेंगे। अभी तक तो कुछ ऐसी चीज़ नहीं थी जो भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड थी, थोड़ा स्पीड में चले। लेकिन अब है ऐसी चीज़ जो थोड़ा सा ध्यान देने की तो ज़रूरत है। जब मैंने चैप्टर स्टार्ट किया था तो मैंने आपको कहा था कि जब अपना linear equations in two variables कर रहे थे तो उनको सॉल्व करने के लिए अपन एक्चुअली नंबर्स का ही तो उपयोग कर, उनके कोएफिशिएंट्स का ही तो उपयोग कर रहे थे। तो क्यों ना उन कोएफिशिएंट्स को मैट्रिक्स में ही लिख दें और वो एक्स वाई एक्स वाई हटा दें। तो मैट्रिक्स में लिखने के बाद फिर वो सॉल्व कैसे होंगी? तो वो सॉल्व होंगी इस ऑपरेशन से। वो सॉल्व होंगी इस ऑपरेशन से जो अब अपन सीखें। दो मैट्रिक्सेस का मल्टीप्लीकेशन करने का मतलब क्या होता है? तो पहले तो ये समझो कि दो मैट्रिक्सेस का मल्टीप्लीकेशन डिफाइन कब होता है? एडिशन कब डिफाइन होता था?
सब्ट्रैक्शन कब डिफाइन होता था? जब उनके ऑर्डर से। और स्केलर में तो एक ही मैट्रिक्स है तो कुछ सोचना ही नहीं। तो दो मैट्रिसेस का मल्टीप्लिकेशन डिफाइन क्या तब होगा जब दोनों के ऑर्डर सेम हो? नहीं। नहीं। अब सुनना ध्यान से, दो मैट्रिसेस का जब मैं मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ तो सबसे पहली चीज़ वो कॉम्यूटेटिव नहीं है। A into B B into A नहीं है। तो ए इंटू बी को स्ट्रिक्टली ए इंटू बी रखना है स्ट्रिक्टली तो जब मैं ए इंटू बी लिख रहा हूँ, यानी मैं पहले वाले को पहला वाला ए ही कहूँगा, दूसरे वाले को दूसरा वाला ही कहूँगा, मैं बदल नहीं सकता हूँ। तो पहले वाले के कॉलमों की संख्या दूसरी वाले के नंबर ऑफ़ रोज से मैच होनी चाहिए, तब तो वो डिफाइन है। पहले वाले नंबर पहले वाले मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ कॉलम्स और दूसरी वाले मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ रोज मैच होनी चाहिए। यहाँ से कॉलम, यहाँ से फ़र्स्ट का कॉलम, सेकंड का रो। पहले वाले के नंबर ऑफ़ कॉलम्स दूसरे वाले के नंबर ऑफ़ रोज से मैच होनी चाहिए। जैसे सपोज़ करो ऑर्डर है मेरे पास, यहाँ पर तो है थ्री बाई फाइव और वहाँ पर भी है थ्री बाई फाइव, तो ये डिफाइन नहीं है क्योंकि इसके नंबर ऑफ़ कॉलम्स उसकी नंबर ऑफ़ रोज से मैच नहीं हो रहे, तो सेम ऑर्डर में डिफाइन नहीं होंगे, हरगिज नहीं होंगे। सेम ऑर्डर में मल्टीप्लिकेशन डिफाइन नहीं होगा। हो सकता है सेम ऑर्डर में जब स्क्वायर मैट्रिक्स हो, स्क्वायर मैट्रिक्स हो तो इधर भी थ्री बाय थ्री, इधर भी तो three by three, three by three में सब कुछ ही मैच हो गया, है ना। स्क्वायर मैट्रिक्स ना हो तो रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स हो तो फिर मल्टीप्लिकेशन कब डिफाइन होगा, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कब डिफाइन होगा, जब ये नंबर इस नंबर से एग्जैक्टली मैच करे। तो मान लो ये इधर थ्री बाय फाइव है ऑर्डर, तो उधर जैसे फाइव बाय समथिंग मिल जाए, जैसे फाइव बाय सेवन मिल जाए, फाइव बाय थ्री मिल जाए, चाहे फाइव बाय एट मिल जाए, एनीथिंग, तो तो अब ये डिफाइन है, अदरवाइज़ दो मैट्रिसेस का मल्टीप्लिकेशन डिफाइन ही नहीं है। पहली चीज समझ में आई क्या? तो अब सर डिफाइन तो हो गया, आप करके बताओ मल्टीप्लिकेशन करना कैसे, पढ़ो। The multiplication of two matrices, एक मैट्रिक्स है ए जिसके एलिमेंट्स को स्मॉल ए से डिनोट किया, दूसरी मैट्रिक्स है बी जिसके एलिमेंट्स को स्मॉल बी से डिनोट किया। सबसे पहली चीज तो आप ये पढ़ो, मैंने इसका सीक्वेंस क्या रखा, आई जे रखा, तो उधर क्या रखा, जे के रखा। पहली बार ऐसा हुआ है कि सीक्वेंस सेम नहीं रख रहा हूं, पहली बार ऐसा हुआ है, नहीं तो सेम रखते हैं, ठीक है। उन दोनों के मल्टीप्लीकेशन को ए इंटू बी से डिनोट कराएँगे या फिर सिंपली ए बी भी बोल सकते हैं, ये सिंपल सी बात है। डिफाइंड कब है, पहली चीज डिफाइंड कब है, ओनली when, only when मतलब ये होना ही चाहिए, the number of columns of matrix A is equal to number of rows of matrix B. अभी तक तो केवल डेफिनेशन की बात हुई है कि डिफाइन कब है। तो अगर ये चीज मैच होनी चाहिए तो फिर अंदर का सीक्वेंस भी मैच होना चाहिए, इसकी जेथ कॉलम उसके जेथ रो से मैच होनी चाहिए। मतलब अंदर जो गुणा करोगे ना आप अंदर जाके, तो इधर से आप एलिमेंट और उधर से एलिमेंट कौन सा पकड़ोगे, इधर अगर आपने कोई एलिमेंट पकड़ा है जो जेथ कॉलम का है तो उधर आपको ऐसा एलिमेंट पकड़ना पड़ेगा जो जेथ रो का हो।
इधर अगर आपने थर्ड कॉलम का एलिमेंट पकड़ा है तो उधर थर्ड रो का एलिमेंट पकड़ना पड़ेगा। ठीक है, अब होगा कैसे वो बता रहे हैं, बट मोटा मोटा समझ में आया। ऑर्डर भी वैसे ही चलेगा, अंदर का अदर का, अंदर का जो ऑपरेशन है वो भी वैसे ही चलेगा। डेफिनेशन क्लियर है? अब देखो करते कैसे। That is that is इसका मतलब अगर matrix A M by N order की है तो मैट्रिक्स भी एन बाई पी टाइप के ऑर्डर की होनी चाहिए। चेक करो, इसके नंबर ऑफ़ कॉलम्स और उसके नंबर ऑफ़ रोज मैच कर रहे हैं। अब कोई कहे सर ये पी क्यों लिया आपने, आप वापस एन बाई एम कर दो। तो एन बाई एम करने का मतलब है कि अब इसके रोज और उसके कॉलम्स मैच कर दिए, मतलब इसके कॉलम्स उसके रोज से मैच किए तो फिर उसके जो बची हुई चीजें रोज और कॉलम वो भी मैच कर दी, तो वो वो कंपलसरी नहीं है ना, मैच हो भी जाए तो भी ठीक, ना भी हो तो भी ठीक। अगर मैं एम लिख देता हूँ तो उसमें से तो ऐसा ऐसा इम्प्लीकेशन आएगा कि मैच ही होना चाहिए, पर ऐसा जरूरी नहीं है ना, मैच हो तो भी ठीक, ना हो तो भी ठीक। तो हम क्या करेंगे, एक तीसरा लेटर इंट्रोड्यूस करेंगे। भाई एम बाई एन दो लेटर से काम चल रहा था ऑर्डर में, लेकिन अब तीसरे लेटर की जरूरत हो रही है तो उस तीसरे लेटर का नाम क्या रख दिया, पी। तो डिफाइन कब है, जब अगर पहली मैट्रिक्स एम बाई एन है और दूसरी मैट्रिक्स एन बाई पी है तो ही डिफाइन है, मतलब ये एन इस एन से मैच करे तो ही डिफाइन है। ठीक है, डिफाइन डेफिनेशन पता चल गई। अब सर इसका आंसर क्या आएगा, एक सी मैट्रिक्स आएगी और पता है किस ऑर्डर की आएगी, पता है किस ऑर्डर की आएगी, एम बाई पी ऑर्डर की आएगी। तीसरी मैट्रिक्स किस ऑर्डर की मिलेगी अब आपको, जो चीजें उधर बच गई, एम बाय पी ऑर्डर की आपको एक मैट्रिक्स मिलेगी। पढ़ो, and the product of these two matrices, this one and this one, will result in a third matrix C, जिसका ऑर्डर क्या लिखा हुआ है, एम बाय पी। तो अभी तक तो आपने ये सीखा है कि डिफाइन कब है और मिलता क्या है। डिफाइन कब है, नंबर ऑफ कॉलम्स उसके नंबर ऑफ रोज से। ये तो डेफिनेशन की, ये तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया उसका, भाई आप हाँ योग्य हो मल्टीप्लाई होने के। अब मल्टीप्लाई हो सकता है, अभी तक भी नहीं बताया करेंगे कैसे, अब बताएँगे, है ना। चलो मल्टीप्लाई हो सकता है, मिलेगा क्या, प्रोडक्ट क्या मिलेगा, आंसर क्या मिलेगा, थर्ड मैट्रिक्स किस ऑर्डर की मिलेगी, उसकी रो लो और उसकी कॉलम लो। पहले इसके कॉलम और उसके रो लिए, तो अब उसकी रो लो, फर्स्ट वाले की रो लो एंड सेकंड वाले के कॉलम, ठीक है, यानी एम बाई पी शॉर्ट में याद रखें तो अगर एम बाई एन और एन बाई पी था तो अब क्या ऑर्डर लेना है आपको, एम बाई पी लेना है। डन। तो अब मैं बता रहा हूं करते कैसे, ठीक है। तो लिखने से पहले मैं इलस्ट्रेट करके बताता हूं, ठीक है भाई करते कैसे हैं। तो लेट से मैं दो मैट्रिक्स ले लेता हूं, इधर एक मैट्रिक्स है, इसका ऑर्डर रख देता हूँ मैं लेट से थ्री बाय टू तो थ्री बाय टू ऑर्डर कैसे बनेगा? ऐसे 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 ऐसे, यही होगा three by two number of rows तो हो गई, नहीं थ्री बाय टू थोड़ा ना हुआ टू बाय थ्री हुआ है तो टू बाय थ्री हुआ। ठीक है? नंबर ऑफ़ जो रोज है, वो है दो नंबर ऑफ़ कॉलम्स की। अब अगली मैट्रिक्स कैसी लेनी पड़ेगी, वो सोचो। अगर मल्टीप्लीकेशन आपको अलाउ करवाना है तो अगली मैट्रिक्स कैसी लेनी पड़ेगी? किस ऑर्डर की लेनी पड़ेगी? Three by something very good यानी तीन रोज लेनी पड़ेगी तो तीन रोज मैं ऐसे ले लेता हूँ। कॉलम कितने लूँ? Take any number of columns तो कितने कॉलम लेना चाह रहे हो बताओ। मैं ले लेता हूँ, चलो मैं ले लेता हूँ फोर नंबर ऑफ़ कॉलम्स ले लेता हूँ। दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम, चौथा कॉलम। क्या ऑर्डर हो गया इसका? थ्री बाय फोर तो सबसे पहले तो चेक करो, ये डिफाइन है, बिल्कुल डिफाइन है। अब बताओ आंसर क्या आएगा? दो चीज़ें देखनी है, पहले डिफाइन है और अब आंसर क्या आएगा। आंसर क्या आएगा? एक टू बाय फोर की मैट्रिक्स आएगी। टू बाय फोर की मैट्रिक्स की जनरल फॉर्म लिख सकते हो, दो तो रोज लिखनी है और चार कॉलम्स लिखने हैं लाइक this यानी एक ऐसी शक्ल की मैट्रिक्स मिलने वाली है। अब मिलेगी कैसे सर, इसके एलिमेंट्स कैसे लिखूं? तो देखना ध्यान से। पहली रो पकड़ी, बोलो पहली रो पकड़ी यहाँ से, मल्टीप्लीकेशन रो टू कॉलम चलेगा, उधर से पहला कॉलम पकड़ो। नंबर ऑफ़ एलिमेंट सेम मिलेंगे आपको, इधर तीन है तो उधर भी तीन है, ठीक है। एलिमेंट टू एलिमेंट गुणा कराओ, मतलब पहले एलिमेंट को पहले एलिमेंट से, दूसरे एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट से, तीसरे एलिमेंट को तीसरे एलिमेंट गुणा हो गए तो तीन बार गुणा हुआ तो तीन आंसर होंगे, उनको जोड़ दो, और जोड़ के जो आंसर मिलेगा वो बैठेगा यहाँ पे, ठीक है। अब दूसरा एलिमेंट, तो देखो ये यहाँ पे क्यों बैठा, इसका इसका वो बताओ, सीक्वेंस बताओ, इस एलिमेंट का सीक्वेंस बताओ। मान लो ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो इसका सीक्वेंस क्या हो जाएगा, सी वन वन। तो सी वन वन में first row first column, first row इसकी, फ़र्स्ट कॉलम इसका, समझे। अब इसका सीक्वेंस बताओ जरा, इसका सीक्वेंस बताओ, सेकंड जो एलिमेंट आ रहा है इसमें सी वन टू, तो वन रो होता है, टू कॉलम होता है, तो फ़र्स्ट रो किसकी, पहले वाले की, सेकंड कॉलम किसका, दूसरे वाले का। तो फ़र्स्ट रो तो यही रहेगी, कॉलम बदल जाएगा, ये वाला हो जाएगा, और वही एलिमेंट टू एलिमेंट प्रोडक्ट करो, लास्ट में जोड़ो। फिर इधर C one three, first row वही रहेगी, कॉलम हो जाएगा थ्री, और वही एलिमेंट टू एलिमेंट जोड़ो, सम करो। फिर है C one four, first row वही रहेगी, कॉलम नंबर फोर हो जाएगा, एलिमेंट टू एलिमेंट जोड़ो, जोड़ो। अब रो बदल गई, टू वन हो गई, तो अब इधर से भी रो बदल दो, सेकंड रो फ़र्स्ट कॉलम, फिर सेकंड रो सेकंड कॉलम आ जाएगा सी टू टू, फिर second row third column, second row third column से प्रोडक्ट होगा, और फिर Second row fourth column second row fourth column से गुणा होगा। गुणा होगा कैसे? एलिमेंट टू एलिमेंट गुणा होगा। सीक्वेंस में पहला पहले से, दूसरा दूसरे, ऐसा नहीं कि पहला दूसरे से कर दो, नहीं, पहला पहले से, दूसरा दूसरे से, तीसरा तीसरे से, एंड में सम। ठीक है, तो जब तक अपन शक्ल नहीं बनाएँगे भाई किस ऑर्डर की मुझे मैट्रिक्स मिलनी है, तब तक अपन मल्टीप्लाई करना नहीं स्टार्ट करेंगे। अभी तो आप कसम खा लो, एक बार प्रैक्टिस हो गई और आपने बिना ऑर्डर बनाए लिखना शुरू कर दिया, वो एक अलग बात है। लेकिन स्टार्टिंग में हम क्या करेंगे, पहले डिफाइन है कि नहीं वो चेक करेंगे और रिजल्ट क्या आएगा वो चेक करेंगे, उसके बाद ये प्रोडक्ट करना शुरू करेंगे। समझ आया? अब लिखें, देखो लिखना क्या है इसमें, देखो सबसे पहले तो ये देखो कि ए जो एम बाई एन ऑर्डर की और बी जो N by N P order की डिफाइन होगी तो सी मिलेगी एम बाई पी ऑर्डर की, मिल गई। ठीक है, जनरल फॉर्म लिखो तो इसकी जनरल फॉर्म ये लिख दी, इसकी जनरल फॉर्म ये लिख दी। अब सीक्वेंस भी मैं जैसे अगर इसके नंबर ऑफ कॉलम्स को इसके नंबर ऑफ रो से मैच किया है तो अंदर सीक्वेंस में भी जेथ कॉलम जेथ रो से उसको मैच करना पड़ेगा। ठीक है, और आंसर क्या आएगा, सी आएगा, लेकिन उसके सीक्वेंस क्या रहेगा फिर आई और के, आईथ रो और केथ कॉलम से ये बिलोंग करेगा। ठीक है, अब आपको ये तो समझ में आ गया कि ऑपरेशन किसका किससे करना है, भाई आईथ रो का केथ कॉलम से ऑपरेशन करना है, ये तो समझ में आ गया। पर ऑपरेशन करना क्या है, क्या चीज गुणा करनी है, वो सिखा रहे हैं अब। ठीक है, ये तो करना किसका किससे है, क्योंकि कुछ रोज इधर है कुछ कॉलम्स इधर है, तो कौन सी रो को उठाना है और कौन सी कॉलम को उठाना है उसका पता तो यहाँ से चल रहा है कि आईथ तो रो उठानी है, आईथ रो उसकी, केथ कॉलम इसका, ये तो समझ में आया, आईथ रो इसकी, केथ कॉलम इसका, उठाना कौन सा है वो समझ में आ गया। पर अब उठाना कैसे और गुणा कैसे करना है, तो कैसे करना है बता चुका हूं, element to element product and फिर उसका सम। ठीक है, सो अब ये देखो आगे पढ़ो क्या करता है, to to get the element C I K, इस सी आई के टाइप के एलिमेंट को प्राप्त करने के लिए सी मैट्रिक्स के we will take the ith row of matrix A, we will take the kth column of matrix C, बता चुका हूं। उसके बाद क्या करेंगे, multiply them element wise, multiply them element to element multiply करना है, multiply them element wise and finally क्या करना है, take the sum of all element wise products, जितने भी एलिमेंट वाइज प्रोडक्ट्स मिले, जैसे इस केस में तीन मिले, कहीं ज्यादा भी मिल सकते हैं, जितने भी मिले फाइनली उसको जोड़ के, और जोड़ने के बाद जो आंसर आएगा वो एक एलिमेंट मिला है जस्ट मुझे अगली रिजल्टेंट मैट्रिक्स का। समझ आया? अब ये तो था एक तरीके से स्टेटमेंट फॉर्म। अब मैथमेटिकल फॉर्म कैसे लिखेंगे हम इसको, हम इसकी मैथमेटिकल फॉर्म कैसे लिखेंगे, देखना ध्यान से, थोड़ी सी एक बार सुनने में देखने में थोड़ी सी भयानक सी दिखेगी बट इतनी ज्यादा मुश्किल नहीं है। इस वाली लाइन को देखो आप, इस वाली लाइन को सी आई के एलिमेंट चाहिए आपको, आईथ रो किसकी लोगे, पहली मैट्रिक्स की ले ली मैंने, और केथ कॉलम किसका लोगे? दूसरी मैट्रिक्स का। जैसे इधर देखो, ये है आईथ रो, ये है केथ कॉलम, ले लिया मैंने। अब इसके एलिमेंट को पहले एलिमेंट को पहले एलिमेंट से कराओगे गुणा, बोलो आईथ रो का पहला एलिमेंट जो होगा वो ए आई वन से डिमॉन्स्ट्रेट होगा। मान लो ये आईथ एलिमेंट, आईथ रो एक दो तीन, और उधर वो उधर जो है वो आईथ कॉलम नहीं, केथ कॉलम है। क्या है? केथ कॉलम। भाई इधर से आईथ रो लेनी है, इधर से केथ कॉलम लेना है, ये तो फिक्स है, लेना है, ठीक है। अब आईथ रो का पहला एलिमेंट जो होगा वो ए आई वन होगा, और केथ कॉलम का दूसरे मैट्रिक्स में केथ कॉलम का जो पहला एलिमेंट होगा वो बी वन के होगा। समझ आया? आईथ रो का पहला एलिमेंट क्या होगा? ए आई वन, और उस मैट्रिक्स में केथ कॉलम का पहला एलिमेंट क्या कहलाएगा? बी वन के। तो एक तरीके से इसको इससे गुणा कराने का मतलब है ए आई वन को बी वन के से गुणा, ये वन है ना, ए आई वन को बी वन के से गुणा कराना। चलते हैं अब सेकंड, इस एलिमेंट को क्या कहेंगे? आईथ रो है ना, और सेकंड एलिमेंट है तो आई टू, और केथ कॉलम है ना, उसमें सेकंड एलिमेंट है तो टू के, तो यानी ए आई टू को फिर बी टू के से गुणा कराना है, फिर ए I three को बी थ्री के से गुणा कराना है, फिर ए आई फोर को बी फोर के से गुणा कराना है। करते जाना करते जाना करते जाना, कहाँ तक करना है? जितने उसमें एलिमेंट्स हैं। तो आईथ रो में एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं तो I N, और केथ कॉलम में एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं तो एन के तक, ऐसे करते करते बीच में डॉट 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 लगा दिया, करते जाना है करते जाना है, लास्ट में इसमें खत्म करना है। समझ आया? क्लियर है? तो ये तो हो गई इसकी एक्स, मतलब एक तरीके से एक्सपेंडेड फॉर्म। अब इसको जब हमको मैथ्स के अंदर बहुत सारी चीजों को जोड़ना होता है, एक सीरीज बनानी होती है, ये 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 सीरीज बनानी होती है, तो उसको जोड़ने का एक मेरे पास ऑपरेटर हमको मैथ्स ने दिया है जिसको अपन कहते हैं समेशन या सिग्मा, जो अपन टेंथ से पढ़ते हुए आ रहे हैं, स्टेटिस्टिक्स में पढ़ा था, इलेवंथ में पढ़ा था, समेशन या सिग्मा। तो इस पूरे फॉर्मूला को समेशन फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा हूं। देखो समेशन करना है, किसका करना है? ए, अब देखो आई वन वन के, आई टू टू के, तो कौन सी चीज है जो सेम है और कौन सी चीज है जो बदल रही है? आई के आई के आई के, ये तो सेम है। तो अगर मैं यहाँ पे बी लगा दूं तो इसका आई और उसका के तो सेम है, बदल क्या रहा है? One one two two same है, इधर वन है तो इधर भी वन है, इधर टू है, और बार बार बदल रहा है। तो जो चीज बदल रही है उसको मैंने लगा दिया जे, और इधर भी जे ही लगाना पड़ेगा क्योंकि ये सेम। और ऐसे प्रोडक्ट्स जितने भी मिले उनका क्या करना है आपको? समेशन करना है। और जे की वैल्यू कहां से कहां वेरी कर रही है? वन से लेकर एन तक, वन से लेकर एन तक। तो ये हो गया इस पूरे फॉर्मूले की शॉर्ट फॉर्म, समेशन फॉर्म।
तो अगर आपसे पूछे कोई सी आई के कैसे आएगा तो या तो ऐसे एक्सपेंडेड फॉर्म में बता दो या फिर ऐसे समेशन फॉर्म में बता दो। ठीक है, समझ आया? तो इस फॉर्मूले को नीचे समराइज कर दिया हमने इस तरीके से। A I J plus B J K का प्रोडक्ट्स का सबका, जितने भी प्रोडक्ट्स मिले, ये एलिमेंट वाइज प्रोडक्ट है। ये क्या है? एलिमेंट टू एलिमेंट प्रोडक्ट है। एलिमेंट टू एलिमेंट प्रोडक्ट करके फिर सम करना है और सम कितने का करना है? जितने भी है, वन से लेके एन तक, जितने भी। समझ आया? ठीक है। अब क्या है सर? अब प्रॉपर्टीज़ हैं। तो प्रॉपर्टीज़ पे जाने से पहले हाँ हाँ इसकी पहले वाले का रो देखो डिफाइन कब है जब इसके नंबर ऑफ़ कॉलम्स उसके नंबर ऑफ़ रो से मैच करें। ये तो डिफाइन डेफिनेशन है। करना क्या है? जब आप करना स्टार्ट करोगे तो इसकी तो रो इसकी तो आईथ रो लेनी है तो उसकी आईथ कॉलम लेनी है। सेम नंबर ऑफ़ सीक्वेंस इधर इसका रो का रहेगा, जैसे इधर तीसरी रो है तो उसका तीसरा कॉलम लेना है। इधर छठी रो है तो उसका छठा कॉलम लेना है, गुणा करते टाइम। पहले रो आती, किसी भी एलिमेंट में पहले रो आती है, बाद में कॉलम आता है। जैसे मेरे को तीसरे रिजल्टेंट मैट्रिक्स का कोई भी एलिमेंट चाहिए तो उससे पूछूँगा, भैया तेरा सीक्वेंस बता। तो उसने कुछ भी सीक्वेंस बता दिया तो उस सीक्वेंस में एक रो होगी कॉलम होगी तो रो तो लेंगे पहले वाले की और कॉलम लेंगे सेकंड वाले। हाँ हाँ। देखो, इधर देखो स्क्रीन पे। ए आई जे गुणा बी जे के बी जे के बराबर हमको क्या लेना है? सी आई के ऐसे ही बोला मैंने। तो देखो ध्यान से जो तीसरा एलिमेंट मिला, वो मिला कैसे? आई और के सीक्वेंस से मिला। आई रोत किसकी है? इसकी। के कॉलम किसका है? इसका। मिला? तो जो रिजल्टेंट एलिमेंट मिल रहा है, उसके सीक्वेंस में जो रो है वो पहले वाले मैट्रिक्स की है और जो कॉलम है वो दूसरे वाले मैट्रिक्स का है। करना क्या है? इसके रो और इसके कॉलम का एलिमेंट टू एलिमेंट प्रोडक्ट करना और फिर जोड़ना। ठीक है, समझ आया? अभी ये जो हमने समेशन फॉर्म ये सारी सीखी, अगर आप नहीं समझ पा रहे हो, बिल्कुल ही कॉम्प्लिकेटेड रख रहा है तो लीव it ये कहीं भी एग्ज़ाम में नहीं आएगा। ये केवल आपकी पर्सनल नॉलेज के लिए था और समझना ही है कि सर नहीं, मुझे तो समझना ही है तो घर जाके वीडियो को पॉज करके धीरे धीरे समझो और फिर भी ना समझ आए तो कल मेरे पास आ जाओ, फिर से समझा देंगे। ठीक है, ये चीज़ें तसल्ली से ही समझी जाती हैं, बिल्कुल ठंडे दिमाग से समझी जाती है। तो घर जाके वीडियो को पॉज करके तसल्ली से ठंडे दिमाग समझने की कोशिश करना और फिर समझ में ना आए तो फिर कल आके पूछना। ठीक है, अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ़ मल्टीप्लीकेशन। तो properties of multiplication of matrices में सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि एडिशन सब्ट्रैक्शन, एडिशन तो कम्यूटेटिव था, लेकिन मल्टीप्लिकेशन कम्यूटेटिव नहीं होगा। क्यों नहीं होगा सर? सिंपल सी बात है, ए गुणा बी और बी गुणा ए बराबर तो तब होगा ना जब दोनों डिफाइंड है।
अब डिफाइन कब होते हैं? लेट से मान लो ए का ऑर्डर है, मान लो ए का ऑर्डर है टू बाय थ्री और बी का ऑर्डर है मान लो थ्री बाय फाइव। अब ये डिफाइंड है। अब इनका उल्टा डिफाइन है क्या, सोचो जरा। बी का ऑर्डर है थ्री बाय फाइव, ए का ऑर्डर है टू बाय थ्री। बताओ ये प्रोडक्ट कौन सा प्रोडक्ट डिफाइन है? ये प्रोडक्ट तो डिफाइन है, लेकिन ये प्रोडक्ट ही डिफाइन नहीं है। तो बराबर तो तब कहूँगा ना जब मल्टीप्लीकेशन होके कुछ मिल सकता है। प्रोडक्ट ही नहीं हो सकता तो फिर कम्यूटेटिव लॉ लगेगा कैसे? नहीं लगेगा। अच्छा सर अगर ऑर्डर डिफाइन हो जाए तो तो भी मैं नहीं कहूँगा कम्यूटेटिव है। पहली चीज तो नॉन कम्यूटेटिव होती है, उसका कारण, पहला कारण तो यह है कि आधे से ज्यादा केसेस में या मैक्सिमम केसेस में तो ऑर्डर ही डिफाइन नहीं हो पाता उल्टे का। सीधे का हो गया तो उल्टे का नहीं होता, उल्टे का होता है तो सीधे का, आधे से ज्यादा। इन केस ऑर्डर डिफाइन हो जाए, जैसे मान लो स्क्वायर मैट्रिक्स है तो मैंने कहा था ना कहीं से कहीं भी कर दो ऑर्डर डिफाइन है। इन केस ऑर्डर डिफाइन है तो भी आंसर सेम आ जाए ऐसी गारंटी नहीं है, ठीक है। ऑर्डर तो डिफाइन हो गया, लेकिन फिर एलिमेंट टू एलिमेंट प्रोडक्ट करके सेम मैट्रिक्स भी तो बनानी है। आंसर सेम आने का मतलब है उधर से जो मैट्रिक्स मिली इधर से भी वही मैट्रिक्स मिलनी चाहिए, दोनों बराबर मैट्रिक्स मिलनी चाहिए। इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस में एक एक एलिमेंट मैच होता है तो इधर से भी एक एक एलिमेंट मैच होना चाहिए, तो एलिमेंट मैच नहीं होगा। ऑर्डर मैच हो गया तो प्रोडक्ट करने के बाद एलिमेंट मैच नहीं होगा। और अगर इनकेस एलिमेंट भी मैच हो जाए तो फिर वो एक इत्तेफाक है, उसको लॉ नहीं बना सकते। लॉ क्या होता है जो हर बार हर बार लगे। अब उसमें मान लो ऑर्डर भी मैच कर गया और इत्तेफाक से नंबर्स भी कुछ ऐसे अंदर लिए हुए थे कि मान लो इधर भी नल मैट्रिक्स ले ली, इधर भी नल मैट्रिक्स ले ली। अब जीरो इंटू जीरो करे जाओ और जोड़े जाओ, हर बार जीरो आएगा, इधर से इधर जोड़ो इधर से, तो वो तो एक स्पेशल केस बन गया। लेकिन इसका मतलब थोड़ा नहीं कि वो कम्यूटेटिव। समझ गए क्या? ठीक है। नॉन कम्यूटेटिविटी पढ़ते हैं हम। पहला लॉ है नॉन कम्यूटेटिव। दो मैट्रिसेस का मल्टीप्लीकेशन, दो मैट्रिसेस ये वाली और ये वाली, जब भी मल्टीप्लीकेशन की बात करेंगे तो एन से एन मैच करना पड़ेगा ना, नॉन कम्यूटेटिव होता है। मैथमेटिकली कहें तो ए गुणा बी, बी गुणा ए के बराबर नहीं होता है, या ए गुणा बी को अपन ए बी भी लिख देते हैं और बी गुणा ए को बी, तो ए बी बी ए के बराबर नहीं होता है, ठीक है, नहीं होता है। अब सर इसके बारे में थोड़ा विस्तार से बताओ। First of all the multiplication B A is not defined. सबसे पहली चीज तो मल्टीप्लीकेशन बी ए डिफाइन ही नहीं है, क्योंकि इधर है एम उधर है P, M equal to P हो रहा है क्या? एन इक्वल टू एन ही तो हो रहा है। तो क्या सर सेम रख दो, तो सेम रख दो, रखूँ क्यों? जब ओरिजिनल प्रोडक्ट कैसे डिफाइन हो रहा था, एम बाई एन और एन बाई पी से डिफाइन हो रहा था, तो अब एम और पी तो फिक्स हो गया ना, तो M equal to P rare case में हो रहा है तो हो रहा है, बाकी एम और पी दो अलग अलग नंबर है ना। तो सबसे पहली चीज तो इसका कारण यह है कि कम्यूटेटिव नहीं होने का कारण यह है कि बी ए का ऑर्डर डिफाइन ही नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि नंबर ऑफ कॉलम्स उसके पी हैं और नंबर ऑफ़ रोज उसकी एम है, जो कि पी और एम इक्वल नहीं आ रहे। बट इन केस फिर वही बात कर रहा है, मान लो किसी ने जोड़ तोड़ करके बाय एनी मींस किसी भी तरीके से number of columns of matrix B और number of rows of matrix यानी पी और एम को बराबर कर दिया और प्रोडक्ट ए बी और बी ए दोनों डिफाइन हो गए then also then also it does not imply यानी ऑर्डर मैच होना कॉम्यूटेटिव होने की गारंटी नहीं है है ना? Then also it does not imply इससे भी यही इंप्लाई ये इंप्लाई नहीं होता कि प्रोडक्ट ए बी और प्रोडक्ट बी ए बराबर है। पहली चीज़ ऑर्डर ही मैच नहीं होता। आपने कर दिया जोड़ तोड़ लगा के तो अब प्रोडक्ट मैच नहीं करेगा। फिर भी कर रहा है तो वो इत्तेफाक। ठीक है डन एसोसिएटिविटी लगेगी नहीं लगेगी? लगेगी। एसोसिएटिविटी लगेगी। तीन मैट्रिसेस को मुझे मल्टीप्लाई करना है। तीन Matrices ए बी सी अब देखो कॉम्यूटेटिविटी जब नहीं लग रही है तो आप ऑर्डर नहीं चेंज कर सकते। बी को उठा के इधर नहीं रख सकते सी को उठा के इधर नहीं रख सकते ए को उठा के इधर। कॉम्यूटेटिविटी लगती है, फिर आप उठा उठा के कर सकते हो। तो अब आपको A into B into C करना है, या आपको B into A into C करना है, या इसको C into B into A करना है, या आपको सी इंटू ए इंटू पहले पूछ लेना। ये करना है मुझे A into B into C करना है। अब करें कैसे? आप चाहो तो पहले इन दोनों को कर लो, फिर इसको कर लो। आप चाहो तो पहले इन दोनों को कर लो, इसको कर लो, आंसर सेम आएगा। तो एसोसिएटिविटी लगती है, पर आप ऑर्डर मत बदल देना क्योंकि कॉम्यूटेटिविटी नहीं लग रही है। ठीक है, अब दूसरी चीज़ एसोसिएटिविटी की एसोसिएटिविटी लगती तो है, पर उसकी बात कब करी जाएगी? जब इनके ऑर्डर ऐसे रखे हुए हों कि ये मल्टीप्लीकेशन डिफाइन हो। अब आपने ऑर्डर ही ऐसे नहीं लिए A matrix B matrix C matrix same order में आपने मैट्रिक्स के ऑर्डर ही अलग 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 कर दिए कि मल्टीप्लीकेशन ही डिफाइन नहीं हो रहा है तो फिर बात अलग है। फिर आप कहो कि सारा एसोसिएटिव नहीं लग रही। अरे एसोसिएटिविटी लगने जैसे क्राइटेरिया तो दे, क्राइटेरिया देने के बाद वो लगेगी, आंसर सेम आएगा। ठीक है, मतलब बच्चे का टेस्ट ही नहीं लिया और कह दिया पहले ही फेल है, तो ये तो इनवैलिड हो गई ना बात। आप ऑर्डर वैसा ही रखोगे, ए का भी, बी का भी और सी का भी। ऐसा कैसे रख सकते हैं? देखो एक एग्जांपल लेता हूँ। जैसे मान लो इसका मैंने रखा टू बाय थ्री, तो अब इसका थ्री बाय समथिंग रखना पड़ेगा, जैसे थ्री बाय सेवन रख दिया। अब इसका सेवन बाय समथिंग रखना पड़ेगा, जैसे seven by seven by two रख दिया वापस। और फाइनल आंसर पता क्या आएगा? देखो इधर टू बाय टू, इन तीनों का जो प्रोडक्ट आएगा उसका फाइनल आंसर क्या आएगा? इसके पहले, सबसे पहले वाले के रोज और सबसे आखिरी वाले के कॉलम, ये फाइनल आंसर आएगा, एक मैट्रिक्स से बन के आएगी। लेकिन अगर सपोज करो मैंने यहाँ पे तो टू बाय थ्री रखा, यहाँ थ्री बाय सेवन रख दिया, और यहाँ पे फिर मैंने मेरी मर्जी से थ्री बाय फोर रख दिया, तो अब एसोसिएटिविटी लगने जैसे क्राइटेरिया ही नहीं दे रहा है तू, और अगर तू क्राइटेरिया देगा तो वो लगेगी। समझ आया? ठीक है, एसोसिएटिविटी लॉ पढ़ो फटाफट।
The multiplication of three matrices, तीन मैट्रिसेस किस टाइप की लिए, पहली बात तो वो देखो। ए अगर लिए मैंने एम बाई एन की, तो बी मुझे लेनी पड़ेगी एन बाई पी की, तो मुझे सी लेनी पड़ेगी पी बाय कोई चौथा लेटर इंट्रोड्यूस हो चुका है क्यू। ठीक है, follows the associative law, follow होगा associative law, such that, such that A B करके सी करूँ या बी सी करके ए करूँ, वो बराबर आएगा। Whenever, whenever the orders of A, B and C are such that their multiplication is defined in both sides of equality. Both sides of equality मतलब इक्वालिटी के इस साइड और इक्वालिटी के इस साइड, दोनों साइड वो मल्टीप्लिकेशन डिफाइन होना चाहिए। इस टाइप के आप एबीसी के ऑर्डर लो तो एसोसिएटिविटी लगेगी, आप ऑर्डर नहीं ले रहे हो तो फिर ऑब्वियसली नहीं लगेगी। डन। एसोसिएटिविटी के बाद आता है डिस्ट्रीब्यूटिविटी, वही सेम चीज, मल्टीप्लिकेशन का एडिशन पे डिस्ट्रीब्यूशन, मल्टीप्लिकेशन का एडिशन पे डिस्ट्रीब्यूशन अलाउड है, एडिशन का मल्टीप्लिकेशन पे जैसे स्केलर में था वैसे इधर भी अलाउड है। लाइक अगर मुझे ऐसे करना है A into B plus C, तो आप ए इंटू बी अलग करो प्लस फिर आप ए इंटू सी अलग करो। मैट्रिक्स में भी आप ऐसे कर सकते हो, स्केलर में तो कर सकते ही थे, मैट्रिक्स में भी आप डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हो। ऑब्वियस बात है एबीसी के ऑर्डर्स, अ, वैसे लेने पड़ेंगे कि वो सारी चीजें डिफाइन हो। जैसे बी और सी के ऑर्डर ऐसे लेने पड़ेंगे जो एग्जैक्टली मैच करें क्योंकि जोड़ रहे हो, और फिर ए और इन दोनों के ऑर्डर ऐसे लेने पड़ेंगे कि इसके आंसर का इससे प्रोडक्ट डिफाइंड हो। वो ऑर्डर आपको वैसे लेने पड़ेंगे। अगर ऑर्डर ही नहीं लोगे और कहोगे साहब नहीं लग रही तो वो एक अलग बात हो जाएगी। ठीक है, सो डिस्ट्रीब्यूटिविटी के बारे में पढ़ते हैं। The multiplication process of matrices follows the distributive law over addition. Distributive law भी किसका किस पे? मल्टीप्लिकेशन का एडिशन पे, ना कि एडिशन का मल्टीप्लिकेशन पे। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को ऐसे लिखना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, ए इंटू बी अलग, ए इंटू सी अलग, बाद में जोड़ दो। और अगर मुझे ये जो मल्टीप्लाई हो रहा है वो लास्ट में रखा हुआ है तो मैं कैसे करूँगा? आप ऐसे मत कर देना कि सर ये लास्ट में रखा हुआ है ना, इसको इधर रख दो। मल्टीप्लिकेशन में आप ऑर्डर सीक्वेंस नहीं चेंज कर सकते क्योंकि कॉम्यूटेटिव नहीं है। अब रियल नंबर्स में तो कर सकते हो, रियल नंबर्स में कर सकते हो क्योंकि रियल नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन कॉम्यूटेटिव होता है। फॉर एग्जांपल अगर मुझे टू प्लस थ्री गुणा पांच करना है तो मैं पांच अगली स्टेप में पहले भी लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि product of two real numbers commutative होता है, product of two, uh, matrices commutative नहीं होता है, तो वो सी आखिरी में रखा हुआ है तो आखिरी में ही रखा रहेगा। ठीक है, तो अगर वो जो मल्टीप्लिकेशन वाला पार्ट है वो आखिरी में रखा हुआ है तो आप कैसे करोगे? ए इंटू सी करोगे। आप सी इंटू ए भी नहीं कर सकते क्योंकि ए इंटू सी डिफाइन है तो हो सकता है सी इंटू ए डिफाइन ही ना हो, है ना। तो ए इंटू सी करोगे, देन बी इंटू सी करोगे, देन जोड़ दोगे। तो ये दो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ याद रहेंगे।
Multiplication over addition multiplication over addition whenever वही सेम चीज़ कह रहा है कि वेनेवर आप एबीसी के ऑर्डर वैसे रखो whenever the orders of the matrices A, B and C are such that their multiplication and addition are defined on both sides of equality. अब एडिशन भी डिफाइन होना चाहिए क्योंकि उसमें एडिशन का भी पार्ट है। आप एबीसी के ऑर्डर्स वैसे रखो कि उनका मल्टीप्लिकेशन और उनका एडिशन इक्वालिटी के दोनों साइड्स इस साइड और इस साइड दोनों साइड ही क्या हो डिफाइन ठीक है, तीन लॉ पढ़े, अब दो चीज़ें बच जाती हैं यहाँ पे, वही जैसे एडिटिव आइडेंटिटी और एडिटिव इनवर्स थे, वैसे ही मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स इसको हम कल करेंगे। क्यों? क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और थोड़े से जैसे आइडेंटिटी और इनवर्स समझने में थोड़ा टाइम लगा तो इसको मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में समझने में थोड़ा सा इधर भी हल्का सा टाइम लग सकता है। तो जल्दीबाजी में नहीं पढ़ेंगे। यहाँ तक जो पढ़ा सब क्लियर है? ठीक है? जाते जाते जब मल्टीप्लिकेशन की बात ही कर रहे हैं तो एक एग्ज़ाम्पल तो बनता है। इसी का एग्ज़ाम्पल ले लेते हैं कि दो Matrices को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। एडिशन ही चल रहा है अभी तो। ये क्या आ गया? ये रहा। देखो, यहाँ पे भी बताया हुआ दिस इंटू दिस कर रहा है ना? फिर जोड़ रहा है, जोड़ के फिर गुणा कर रहा है, ठीक है? चलो, एक एग्जांपल ले लेते हैं अपन तो सीधे सीधे उससे सारी चीज़ क्लियर हो जाएगी। ये लो एग्ज़ाम्पल नंबर ट्वेल्व देखो। सबसे पहले तो इसका ऑर्डर बोलो टू बाय टू इसका ऑर्डर बोलो। सबसे पहले तो ये डिसाइड करो कि मल्टीप्लिकेशन डिफाइंड है, बिल्कुल डिफाइंड है। एक सी तीसरी मैट्रिक्स मिलेगी, किस ऑर्डर की मिलेगी बताओ? आंसर क्या मिलेगा? टू बाय थ्री तो टू बाय थ्री ऐसी दिखाई देगी। अब आंसर क्या लिखना है? इसका आंसर क्या लिखना है? देखना ध्यान से। तो यहाँ पे अगर ये टू बाय थ्री की मैट्रिक्स है तो उसमें स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगी बोलो? C one one C one two C one three पहले तो आपको तसल्ली से लिखना है स्टार्टिंग फ़ेज़ पे, फिर धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप डायरेक्ट लिख सकते C two two C three अब इस एलिमेंट की वैल्यू चाहिए, इसके पास वन वन है तो first row first column first row उसकी फ़र्स्ट कॉलम इसका। इजी फ़र्स्ट रो उसकी फ़र्स्ट कॉलम इसका। तो फ़र्स्ट रो इसकी ये है फ़र्स्ट कॉलम अच्छा एलिमेंट सेम ही मिलेंगे आपको बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे दो है तो देखो यहाँ पे भी दो मिल रहे हैं, है ना? एलिमेंट टू एलिमेंट प्रोडक्ट करो, छह दूनी बारह, nine seven sixty three sixty three और बारह, सिक्सटी थ्री और बारह, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी फाइव, पहला एलिमेंट। ठीक है, दूसरा एलिमेंट सी वन टू तो अब फ़र्स्ट रो और सेकंड कॉलम, अब फ़र्स्ट रो और सेकंड कॉलम, वही element to element six six जा थर्टी सिक्स, नाइन नाइन जा एटी वन, जो कि आ जाएगा एक सौ सत्रह। फिर फ़र्स्ट रो थर्ड कॉलम, उससे तो पहली रो भर जाएगी। फिर सेकंड रो भरने के लिए इसका एलिमेंट, इसका सीक्वेंस क्या है? टू वन, तो सेकंड रो फ़र्स्ट कॉलम, अब इसकी सेकंड रो लेनी है, इसकी फ़र्स्ट कॉलम लेनी है, और वही टू टू जा फोर, सेवन थ्री जा twenty one, twenty one plus four twenty five, इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, थोड़ा हिंट मिल गया कैसे हम दो Matrices को मल्टीप्लाई करते हैं। पूरी एक्सरसाइज में सबसे जो कोई हल्की सी कोई मुश्किल चीज लगेगी तो आपको यही लगेगी, बाकी तो सब जोड़ बाकी है।
ठीक है? कल फटाफट से आते ही हम 10 मिनट में मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स खत्म करके और एक्सरसाइज कल स्टार्ट करके कल ही खत्म करेंगे। सो कल साढ़े छह बजे आना है, ठीक है? Okay thank you so much for listening to us have a nice day keep learning and.